नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का civil 101 में। मेरा नाम है Sandeep Jyani, कैसे हैं आप सभी लोग? दोस्तों आज के इस सेशन के अंदर हम बात करने वाले हैं सुपर स्ट्रक्चर के कंपोनेंट्स के बारे में। इससे पहले शुरुआत में हमने बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में बिल्कुल बेसिक जो इसकी टर्म्स थी उसके बारे में जाना, एक बिल्डिंग के जो कंपोनेंट होते हैं उनके बारे में हमने जाना था कि सुपर स्ट्रक्चर क्या होता है, सब स्ट्रक्चर क्या होता है, सब स्ट्रक्चर जो आप कैसे बनाएंगे इसके बारे में हमने बात करनी शुरू की थी। एंड then सब स्ट्रक्चर के बाद दोस्तों ग्राउंड की कैसे ट्रेसिंग करेंगे, फिर उसके बाद एक्सकेवेशन करेंगे और वहां पर आपको किन किन टेम्परेरी स्ट्रक्चर्स की जरूरत पड़ेगी। इसी तरीके से दोस्तों सुपर स्ट्रक्चर के कंस्ट्रक्शन में जो आपको जरूरत पड़ेगी, जैसे स्कैफोल्डिंग की हमने बात की थी तो उनको हमने पढ़ा और उसके बाद सुपर स्ट्रक्चर के कंस्ट्रक्शन के बारे में बेसिक बातें। आज दोस्तों बात करने वाले हैं सुपर स्ट्रक्चर जो आप बनाते हैं, ग्राउंड लेवल से ऊपर जो भी कंस्ट्रक्शन आप कर रहे हैं उस कंस्ट्रक्शन के अंदर क्या-क्या कंपोनेंट होते हैं उनके बारे में बात करेंगे, जैसे डोर, विंडो, Ventilators, ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है जिनसे आप एग्जाम में क्वेश्चन हमसे पूछे जाते हैं तो उनको डिस्कस करेंगे हम। चलिए let us continue. और आपको बता देते हैं कि कल जो हमारे स्पेशल सेशंस होंगे अनअकैडमी की ऐप के ऊपर होंगे स्पेशल क्लासेस। इन स्पेशल क्लासेस के अंदर आपको जैसा कि पता ही है कि हमारा हर वेडनेसडे और सॉरी हर सैटरडे, एवरी सैटरडे हमारा सुबह 9 बजे 9 AM जो हमारा टेस्ट होता है एवरी सैटरडे। ये कल की क्लासेस हैं eighth of May Saturday Unacademy की ऐप के ऊपर, ये अनअकैडमी की ऐप के ऊपर क्लासेस होंगी। 9 AM पे आपका वीकली लाइव टेस्ट जो है वो शुरू हो जाएगा। और इस टेस्ट को जैसा कि आपको पता है कि हर हर सैटरडे जब हम टेस्ट करते हैं तो उसमें कुछ ना कुछ अलग तरीके से हम उसको अटेम्प्ट करने की कोशिश करते हैं, क्योंकि एग्जाम में भी हर बार जो है कुछ ना कुछ पैटर्न का चेंजेस जो है आता रहता है, तो हम हर पैटर्न के ऊपर जो है हम परफेक्ट रहें, हम पर प्रैक्टिस जो अपनी है वो अच्छे से कर पाएं। इसीलिए दोस्तों इसको अब की बार जो हमने आ, हर बार हम तीन सेक्शन में डिवाइड करते हैं, A B C section. A section के अंदर 40 क्वेश्चन, बी में 40 क्वेश्चन, सी सेक्शन में 20 क्वेश्चन। सिमिलरली दोस्तों अब यहाँ पे हम बात करेंगे, इस बार हम करेंगे tough to moderate, moderate to easy, इस पैटर्न के ऊपर जो क्वेश्चन है इसके अंदर करेंगे हम यहाँ पर। तो 9 बजे से सेशन शुरू होगा। ये आपका दो पार्ट में डिवाइडेड है, एक है टफ टू मॉडरेट 9 बजे शुरू होगा, फिर उसके बाद मॉडरेट टू इजी ये 10 बजे आपका सेशन शुरू होगा। उसके बाद 12 बजे हमारा सेशन है पिक्टोरियल क्विज का। पिक्चर्स के थ्रू हम Civil Engineering को सीखते हैं, पिक्चर्स के थ्रू आपको क्वेश्चंस जो हैं वो दिखेंगे। और ये कल की क्लासेस है eighth of May Saturday 12 PM। उसके बाद 3 PM के ऊपर दोस्तों आपको बहुत सारी चीजें ऐसी होती है, बहुत सारी डेफिनेशन ऐसी होती है, बहुत सारे कोडल प्रोविजन ऐसे होते हैं जो हमें याद करने होते हैं, तो कई बार हम उनको अच्छे से याद नहीं कर पाते हैं। तो ट्रू फॉल्स की फॉर्म में अगर हम उनको करेंगे तो ज्यादा ऑप्शन भी नहीं होंगे हमारे पास कंफ्यूज होने को। तो आप ये कह लीजिए कि इस सेशन के अंदर आप उनको रिवाइज कर रहे होंगे। बहुत सारी नई डेफिनेशंस हैं दोस्तों, बहुत सारी नई चीजें जो आपने अब तक नहीं पढ़ी होंगी वो आपको देखने को मिलेगी। ये ट्रू फॉल्स वाली जो क्विज होगी ये सेशन 3 बजे हमारा होगा इसके अंदर। उसके बाद दोस्तों Civil Engineering को हम पढ़ेंगे नए तरीके से, एक अलग से तरीके से, कि फिर से वही बात, जो चीजें हम यहाँ पर नई डेफिनेशन, नई टर्म्स जो आपके पास हैं, जो आपको पता होनी चाहिए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में आपसे जो वन लाइनर की फॉर्म में पूछ ली जाती हैं, तो वो पजल की फॉर्म में हम देखेंगे। क्वेश्चन वैसा ही होगा, बस आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना होगा कि हाँ कौन कौन से वर्ड हैं, या जो एक लाइन लिखी होगी और उसका आंसर होगा एक वर्ड के अंदर, तो वो आपको पजल की फॉर्म में वो आपको वहां पर मिलेगा। तो ये 9 पीएम पे होने वाली है, तो सुबह 9 बजे, फिर उसके बाद 10 बजे, 9 AM, 10 AM, after that 12 बजे, उसके बाद 3 बजे, फिर शाम को 9 बजे आपका सेशन होगा। एक सेशन और है, अगर वो पॉसिबल हो पाया तो हो जाएगा, नहीं तो इतने सेशन जो है हमारे रहने वाले हैं, ठीक है। चलिए let us begin. इसके अलावा दोस्तों सर्वेइंग जो है हमारा अनअकैडमी के प्लस प्लेटफॉर्म पे चल रहा है। अगर आप पढ़ना चाहते हैं, अगर आप जुड़ना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना है, अनअकैडमी की ऐप के ऊपर Sandeep Jyani आप सर्च कर लीजिएगा। मेरी प्रोफाइल में ये कोर्स आपको दिखेगा। ये कोर्स अभी एसएससी की कैटेगरी के अंदर है। अगर आप एसएससी की तैयारी करना चाहते हैं तो आपका गोल जो है अनअकैडमी के ऐप के ऊपर, या फिर जो आप सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं वो एसएससी का लेंगे। अगर आप engineering सर्विसेज या gate का अगर आप कोर्स जो तैयारी आप कर रहे हैं तो वहां पे आप जो है अपना गोल सेलेक्ट करेंगे gate ese, उसके बाद गेट सब्सक्रिप्शन पे आप क्लिक कर लीजिएगा। ड्यूरेशन सेलेक्ट करनी है, ड्यूरेशन सेलेक्ट करने के बाद आप रेफरल कोड यूज कर सकते हो संदीप डबल वन, जिससे आपको 10% ऑफ मिलेगा और साथ ही साथ में आपको एक्सेस मिलेगा अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर थ्रू आउट this category. आप किसी भी एजुकेटर की कोई भी क्लास आप देख सकते हैं। Let us begin with our today's topic, door, windows और वेंटिलेटर। और इनसे रिलेटेड एक क्वेश्चन बनता है, एक या दो क्वेश्चन जो है बहुत ही प्यारे से छोटे से क्वेश्चन बनते हैं, उनको अच्छे से समझेंगे, लेकिन इनका यूज बहुत जगह आ जाएगा, इनका यूज बहुत जगह आ जाएगा। अलग अलग स्टेट के एग्जाम्स जो है उनके अंदर इनसे क्वेश्चन जो है वो पूछे गए हैं। engineering सर्विसेज में इनसे रिलेटेड क्वेश्चन जो है आपसे पूछे गए हैं। तो वैसे तो कोई नई चीज नहीं है, बचपन से जब से पैदा हुए हैं तब से हम देख रहे हैं डोर, विंडो और जो Ventilators हैं इन्हें हम देख ही रहे हैं। अगर बात करें दोस्तों एकदम प्रॉपर पूरी पर्टिकुलर टिपिकल वाली अंग्रेजी वाली डेफिनेशन की, तो डोर क्या है, एक ऐसा बैरियर है। अगर डेफिनेशन की बात करें हम तो एक ऐसा फिजिकल बैरियर है जो हमें दो एनवायरनमेंट के बीच में, आपको अपने घर के अंदर अगर एंटर होना है मान लीजिए, तो बाहर से घर के अंदर एंटर होना है, तो ये एक बैरियर है जो कि ओपनेबल है, खोल सकते हैं आप इसको। इसके अंदर एक जो शटर लगा हुआ है किसी हिंज के अबाउट, वो क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है, जिससे कि आप अंदर या बाहर आ सकते हैं उस स्ट्रक्चर के। विंडो जो है वो क्या काम कर रही है, लाइट को, वेंटिलेशन को, एयर जो है उसको आने दे रही है, आपको विजन देख सकते हैं आप, साइट का एक्सेस आपको दे रही है। तो ये भी क्या है, एक ओपनेबल बैरियर है। इसके थ्रू आप एयर जो है उसको आप आने देना चाह रहे हैं, नहीं आने देना चाह रहे, जो बाहर से विंड आ रही है उसको रोकना है, नहीं रोकना, इस तरीके से आप जो है वो कर सकते हैं। अपनी प्राइवेसी को मेंटेन करना है, क्लोज कर सकते हैं, ओपन रखना चाहते हैं ओपन कर सकते हैं। <coughs> चलो Let us begin. तो डोर की बात करें दोस्तों तो एक टिपिकल डेफिनेशन की बात करें तो एक ऐसा बैरियर है जिसको खोला जा सकता है, बंद किया जा सकता है, ओपनेबल है। सेम एज इट इज ये डेफिनेशन कल परसों जो है हमने क्वेश्चन के अंदर की थी दोस्तों, और इस डेफिनेशन में 40% दोस्तों का ये आंसर करेक्ट था। मतलब जब कोई चीज अंग्रेजी में लिखी हुई आ जाती है, दरवाजा क्या है, डोर क्या है, हमें अच्छे से पता है, लेकिन वही अगर इंग्लिश की फॉर्म में या एक टिपिकल डेफिनेशन थ्री इडियट्स वाले उस, उसके फॉर्म में अगर आ जाए तो कई बार हम गड़-, गड़बड़ कर देते हैं। तो a door may be defined as an openable barrier secured in an opening. दीवार के अंदर एक ओपनिंग है, आपको पता है दीवार के अंदर एक ओपनिंग है, उसके अंदर आपने इसको लगा रखा है, और ये बैरियर जो है, ये जो रुकावट है, ये ओपनेबल है, आप इसको खोल सकते हैं। और इसके एक पार्ट हो सकते हैं या दो पार्ट हो सकते हैं। और अगर वैसे बात करें हम तो एक तो होगा इसका फ्रेम जो बाहर बाहर आपको दिखाई दे रहा है, और एक ये शटर होगा, और शटर एक हो सकता है या दो हो सकता है यहाँ पर। तो वैसे पार्ट्स की बात करें तो डोर का एक फ्रेम होगा और शटर होंगे। शटर सिंगल भी हो सकता है, डबल भी हो सकता है यहाँ पर। डोर को आप क्या करते हैं, डोर फ्रेम के अंदर फिक्स कर देते हैं। अलग-अलग टाइप के आपके पास यहाँ पर होल्ड फास्ट होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट आता है आपके पास विंडो। विंडो के बारे में बात करेंगे तो विंडो भी सेम इसी तरीके से इंग्लिश वाली डेफिनेशन एक बार पढ़ जरूर लीजिएगा। दीवार के अंदर आप इसको लगा रहे हैं, ओपनिंग जो है दीवार के अंदर एक ओपनिंग की, उसमें आपने फ्रेम फिक्स किया, फ्रेम फिक्स करने के बाद आपने इसमें शटर्स लगा दिए। एक शटर भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन योर रिक्वायरमेंट आपके विंडो के डायमेंशन जो है वो क्या है यहाँ पर। तो विंडो किस चीज में मदद करती है आपको? एयर के लिए, लाइट के लिए और साइट के लिए आप इसको देख सकते हो यहाँ पर। So it is used for the purpose of vision, ventilation और लाइट के लिए, इन तीनों के लिए आप इसको यूज करते हैं यहाँ पर। Window frame is suitably fixed in the opening of the wall and the window shutter is held in position by the window frame. Window frame को, पहले फ्रेम को आपने अच्छे से फिक्स कर दिया। सबसे पहले आपने देखा होगा जब भी कंस्ट्रक्शन होता है तो सबसे पहले फ्रेम्स जो है वो फिक्स कर दिए जाते हैं। जब कंस्ट्रक्शन, जब कंस्ट्रक्शन हो रहा है उसी वक्त पहले फ्रेम जो है वो फिक्स कर दिए जाते हैं, और बाद में क्या होता है, आप शटर जो है उनको इंस्टॉल कर देते हो, इनको आप फिक्स कर देते हो यहाँ पर। तो ये डोर के बारे में था, विंडो के बारे में था। अब आ जाते हैं Civil Engineering वाली टर्म्स के ऊपर, कहां से हमसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अगर विड्थ के बारे में बात करें दोस्तों तो मिनिमम से मिनिमम कम से कम कितनी विड्थ आपको डोर की रखनी है इसके बारे में बात करेंगे। तो जो घर के अंदर वाले डोर्स होते हैं, इंटीरियर डोर्स होते हैं, उनकी बात करें तो उनकी जो होती है, एक होता है डोर, एक होता है gate. डोर जो हम बोलते हैं, डोर होते हैं जो घर के अंदर जो रूम का डोर है आपके यहाँ पर, और gate हम जनरली बोलते हैं जो मेन <clears throat> जहां से एंट्रेंस होती है, यानी कि आपके घर का जो मेन gate है, जहां से बाहर वाला जो मेन gate है, जो आपका बिल्कुल प्राइम आप कह लीजिए या सबसे मेन बड़े वाला जो है, उसे आप क्या कहते हो, gate कहते हो। बाकी जितने भी घर के अंदर आपके लगे हुए हैं उनको, उन बैरियर्स को आप डोर कहते हो।
तो हर घर में gate एक होता है, डोर अनेक होते हैं। अब बात करते हैं कि ये जो डोर है इनकी ओपनिंग की बात करते हैं। तो घर के अंदर वाले रूम है अगर आपके पास यहाँ पर, तो इंटीरियर डोर के लिए 80 सेंटीमीटर जो है या 800 mm इसकी मिनिमम विड्थ रहती है कि इतना तो कम से कम हो, आप रूम के अंदर आसानी से जा पाए, कोई फर्नीचर अगर मूव करना है अंदर से बाहर आपको लेके, उसको आप लेके आ पाए। जो बाहर के डोर है, एक्सटर्नल डोर्स की बात करें तो कम से कम वन मीटर जो है इनकी विड्थ रहनी चाहिए। अगर आप किसी हॉस्पिटल में जा रहे हैं, अगर आप स्कूल में जा रहे हैं, अगर आप मॉल्स में जा रहे हैं, पब्लिक बिल्डिंग में है, तो जाहिर सी बात है कि बहुत सारे लोग होंगे वहां पर, तो उनके एक्सेस के लिए आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा थोड़ा सा ज्यादा विड्थ का डोर। तो पब्लिक बिल्डिंग्स के अंदर आप 1.2 मीटर के डोर जो हैं वो कम से कम, ये मिनिमम विड्थ है, और बढ़ा सकते हैं आप डिपेंडिंग अपॉन कि कितना रश है, कितना क्राउड है वहां पर, तो कम से कम इतनी होनी चाहिए। इंटीरियर डोर्स के लिए बात करें तो 80 सेंटीमीटर, एक्सटीरियर के लिए बात करें 1 मीटर, पब्लिक बिल्डिंग्स के अंदर अगर आप बात करेंगे तो 1.2 मीटर जो है कम से कम विड्थ होनी चाहिए। एक जनरल सा रूल जो इंडिया में फॉलो किया जाता है हमारे हाइट टू विड्थ का, कितनी हाइट होनी चाहिए डोर की, तो डोर की जितनी विड्थ है उसमें आप एक मीटर से लेके 1.2 मीटर ऐड कर लो, लगभग रफ आइडिया जो है वो एक ये रहता है। विड्थ की बात करें तो विड्थ जो है वो 0.4 टू 0.6 टाइम जो है हाइट की रहनी चाहिए। अगर आप बात करेंगे हाइट की तो जनरली डोर की जो हाइट हम अडॉप्ट करते हैं वो उसकी विड्थ प्लस एक से लेके 1.2 मीटर ऐड कर दो। अगर हम बात करेंगे विड्थ की तो विड्थ जो है वो 0.4 से 0.6 times of the height of the door जो है जनरली ये रहता है। अब बात करते हैं दोस्तों windows के। विंडो के बारे में अगर हम बात करें तो विंडो की जो ब्रेड्थ आप कंसीडर करते हैं, विंडो की ब्रेड्थ कितनी होनी चाहिए। देखो आजकल वैसे तो सब कुछ वैसे चल रहा है अपने मतलब ट्रेंड के अकॉर्डिंग, बाहर से आपका घर जो है वो कैसा दिखना चाहिए, कितनी ओपनिंग आपको रखनी है, तो आर्किटेक्चरल फीचर्स के अकॉर्डिंग या जैसी आपको अपीयरेंस चाहिए उसके ऊपर भी डिपेंड कर जाता है। लेकिन जनरल रूल की बात कर रहे हैं कि क्या होता है, तो विंडो की जो ब्रेड्थ होती है वो कितनी कंसीडर कर लेते हैं, one by eight, one by eight of room की विड्थ कितनी है, हाइट कितनी है, one by eight of width of the room and height of the room for proper ventilation की वेंटिलेशन प्रॉपर रहे, अंदर की एयर जो है वो एकदम फ्रेश रहे, हमेशा सर्कुलेट होती रहे यहाँ पर। तो 30 मीटर क्यूब का अगर आपका इनसाइड वॉल्यूम है, for 30 metre cube inside volume, अगर अंदर का वॉल्यूम जो है वो 30 मीटर क्यूब है, तो 30 मीटर क्यूब के करस्पॉन्डिंग आप ये कह लीजिए three by three by three है, 3 मीटर ऐसे है, 3 मीटर ऐसे है और 3 मीटर हाइट है, तो लगभग 3 point something, 3 point something, 3 point something मिला के आपके पास जो है वो हो जाएगा 30 मीटर क्यूब। तो 30 मीटर क्यूब जो आप, आपके पास अगर एरिया हो, वॉल्यूम हो अगर 30 मीटर क्यूब का, तो उसके लिए आपकी जो ओपनिंग होनी चाहिए, डोर की ओपनिंग, जो विंडो की ओपनिंग होनी चाहिए, विंडो कम से कम 1 मीटर की, वन बाय वन मीटर की कम से कम विंडो आपकी होनी चाहिए। ये जेनरिक से रूल हम फॉलो करते हैं यहाँ पर।
और जो भी फ्लोर एरिया है, जो भी फ्लोर एरिया है उसका 15% जो है वो कम से कम होना चाहिए। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछ सकते हैं। 30 मीटर क्यूब वॉल्यूम के लिए आप 1 मीटर स्क्वायर के विंडो कम से कम रखेंगे, फ्लोर एरिया का कम से कम 15% जो है आप यहाँ पर रखेंगे ही रखेंगे। उसके अलावा दो इंपॉर्टेंट पॉइंट आते हैं कि ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड जो रिकमेंड करता है आपको, वो आपको क्या बताते हैं कि <clears throat> जब आप फ्रेम को फिक्स कर रहे हैं, जो फ्रेम का आपका साइज है, डोर का साइज होगा, डोर से थोड़ा सा बड़ा फ्रेम का साइज होगा, फ्रेम के साइज को जब आप दीवार में फिक्स कर रहे हैं, वॉल के अंदर आप फिक्स कर रहे हैं, तो वहां पर 5 एम एम का आप मार्जिन और लेके चलेंगे, यानी कि जो आपकी ओपनिंग है वो 5 एम एम थोड़ी बड़ी होगी एज कंपेयर टू जो आपका फ्रेम है उससे। क्यों? ताकि आप उसको अच्छे से फिक्स कर पाए उसके लिए। तो उसके लिए जो मार्जिन आप रखते हैं, उसके लिए जो आप गैप रखते हैं वहां पर, वो कितना रखते हैं, 5 M M. BIS recommends allowing of a margin of 5 mm all around the size of the door and window frame for convenience of fixing. Fix करने के लिए जो मार्जिन या जो कह लीजिए जो अलाउंस आप देते हैं वो 5 एम एम का देते हैं। उसके अलावा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट जो डोर विंडोज से रिलेटेड अगर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अगर या फिर ईएससी में जो पूछे गए हैं, उनमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो क्या है यहाँ पर कि इनकी जो हम मेजरमेंट्स करते हैं वो मॉड्यूल की फॉर्म में करते हैं। इनकी मेजरमेंट जो है वो हम किसकी फॉर्म में करते हैं, मॉड्यूल की टर्म में। वन मॉड्यूल को आप 100 एम एम के बराबर बोलते हैं। वन मॉड्यूल को आप किसमें बोलते हैं, 100 एम एम के बराबर बोलते हैं। जैसे कि अगर आप बात करें डोर के लिए डेजिग्नेशन यूज करते हैं, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट यही है, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट जो है डोर विंडो में, बाकी सारी चीजें आपको आसानी से याद रह जाती हैं। या आप, आप पिक्चर्स देखेंगे, आगे वाले जो पार्ट आएंगे ना उनमें पिक्चर देखेंगे, पिक्चर देखते ही समझ आ जाएगा, ज्यादा एक्सप्लेनेशन की आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगी। लेकिन डेजिग्नेशन की बात करें कि किसी डोर को आप डिफाइन करते हैं ये कैसा डोर है, अभी नॉर्मल टर्म में तो आप बोल देते हैं कि हाँ ये भाई ये साइज का डोर है, ऐसा सा दिखता है, प्लाई वाला है, या फिर आप ये कह लीजिए कि <clears throat> एक, एक शटर वाला, दो शटर वाला, ऐसे। लेकिन अगर आपको ऑन पेपर डिफाइन करना है, अगर आप आर्किटेक्ट हैं या फिर अगर आप इंजीनियर हैं, तो आप प्रॉपरली डिफाइन करके बता रहे हैं कि हाँ ये डोर कैसा है। तो D stands for door, S stands for single shutter, एक शटर है उसका, T stands for double shutter. तो अगर आपने लिख रखा है, जैसे फॉर एग्जांपल आपने लिख रखा है nine D S twenty, nine D S twenty, तो ये एक डोर का नाम दे दिया आपने, उसका डेजिग्नेशन दे दिया, उसको क्या दे दिया, एक नाम दे दिया कि इस डोर की ये आइडेंटिटी है, नाइन डी एस ट्वेंटी है ये डोर। अब नाइन डी एस ट्वेंटी का मतलब क्या हो जाएगा, पहले जो चीज आप लिखते हैं वो क्या होती है, विड्थ होती है, और बाद में जो आप लिखते हैं वो क्या होती है, हाइट होती है। अगर हमें ये पता नहीं है तो हम वैसे भी देख सकते हैं कि डोर की जो विड्थ होगी वो कम होगी as compare to its height. तो <clears throat> डोर के केस में तो कंफ्यूजन नहीं होगा कि पहले जो विड्थ लिखी हुई है और बाद में क्या लिखी हुई है, हाइट लिखी हुई है।
अब ये नाइन डी एस ट्वेंटी के अंदर नाइन क्या है, ट्वेंटी क्या है, यही वो चीज है दोस्तों जो थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताई यहां पर कि हम इसको किस फॉर्म में मेंशन करते हैं, मॉड्यूल्स की फॉर्म में। किसकी फॉर्म में मेंशन करते हैं, मॉड्यूल की फॉर्म में हम इसको मेंशन करते हैं। तो अगर आप लिख रहे हैं कि नाइन डी एस ट्वेंटी, इसका मतलब नाइन मॉड्यूल, नाइन मॉड्यूल का मतलब एक मॉड्यूल के अंदर होते हैं हंड्रेड एम एम, तो नाइन को मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपके पास आ जाएगा ये कितना, नाइन हंड्रेड एम एम आ जाएगा। सिमिलरली हाइट की बात करेंगे आप तो हाइट अगर आपको दे रखा है ट्वेंटी मॉड्यूल तो हंड्रेड एम एम से मल्टीप्लाई कर दो तो आपके पास हो जाएगा ये टू थाउजेंड एम एम। तो पहला डोर हमारा nine, D stands for door, S stands for, S किसके लिए बता रहे हैं, सिंगल शटर। सिर्फ इसमें कितना प्रेजेंट है, एक शटर प्रेजेंट है, ये जो आपको यहां पर दिखाई दे रहा है एक सिंगल पीस जो है आपके पास, एक सिंगल शटर अवेलेबल है जो कि ओपन हो रहा है या क्लोज हो रहा है। तो नाइन विड्थ हो गई या nine module nine hundred M M, twenty height हो गई आपकी, D stands for door, S stands for single shutter यहां पर। I hope this is clear to you. Door is having single shutter, width nine module, height twenty module. Similarly अगर आप बात करेंगे यहां पर कि ट्वेल्व डी टी ट्वेंटी अगर आप लिखते हैं तो ट्वेल्व मींस विड्थ उसकी कितनी है, बारह सौ एम एम है। D stands for door, T stands for double shutter की डबल शटर वाला, एक शटर दो शटर, दो शटर प्रेजेंट है, डबल शटर वाला डोर है जिसकी विड्थ जो है वो बारह सौ एम एम हो जाएगी और जिसकी हाइट जो है वो कितनी हो जाएगी, दो हज़ार। क्यों? क्योंकि मॉड्यूल्स की टर्म में इसको रिप्रेजेंट किया जाता है। ट्वेल्व मॉड्यूल, ट्वेंटी मॉड्यूल, ट्वेल्व मॉड्यूल का मतलब हो जाएगा एक मॉड्यूल में हंड्रेड एम एम, तो ट्वेल्व इंटू हंड्रेड, ट्वेंटी इंटू हंड्रेड, ये आपके पास आ जाएंगे इसके विड्थ और हाइट। समझ में आ गया? आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों windows की। windows के अंदर भी सेम तरीके से रहेगा, यहां पर विंडो के अंदर भी आप W लगा देंगे, W stands for window, S stands for single shutter और T stands for double shutter. अब क्योंकि D हम ऑलरेडी डोर के लिए यूज कर रखे हैं इसीलिए डबल शटर के लिए हम D नहीं यूज कर सकते, तो यहां पे हम T use कर लेते हैं। तो W stands for window, S stands for single shutter, T stands for double shutter. तो अगर आपको यहां पर मेंशन हो कि सिक्स डब्ल्यू एस थर्टीन, तो six module thirteen module, six hundred thirteen hundred. W stands for window, S stands for single shutter. तो सिंगल शटर वाली जो विंडो आपके पास होती है सिर्फ और सिर्फ जिसके अंदर एक ही शटर प्रेजेंट होता है, तो इसको आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं किस तरीके से कि सिक्स, सिक्स हंड्रेड तो इसकी विड्थ होगी, ये विड्थ जो है ये कितनी होगी, सिक्स हंड्रेड होगी। अगर आप इसकी डेप्थ की बात करेंगे या इसकी ओवरऑल जो हाइट की बात करेंगे तो वो कितनी होगी, थर्टीन हंड्रेड होगी यहां पर। तो विंडो के केस में कई बार क्या होता है, विंडो की जो विड्थ और हाइट होती है वो सेम दी होती है, तो वहां पे कंफ्यूजन हो सकता है कि कौन सी हाइट है कौन सी जो है वो विड्थ है। तो इसीलिए याद रखना है, पहली चीज जो है वो आपको विड्थ, दूसरी चीज जो दे रखी हो आपको नेक्स्ट टर्म वो आपको हाइट दे रखी होती है। ये हो गई सिंगल शटर की विंडो। सिमिलरली आपके पास क्या हो सकती है, डबल शटर वाली हो सकती है, ट्वेल्व डब्ल्यू टी ट्वेल्व। अब यहाँ पे ये दिया हो सकता था टेन डब्ल्यू टी ट्वेल्व, या फिर इसी का रिवर्स ले लीजिए यहाँ पर कि यहाँ पे ट्वेल्व डब्ल्यू टी टेन, तो वहाँ पे थोड़ा सा ऐसे मतलब कंफ्यूजन ना हो, इसीलिए याद रखिएगा पहले विड्थ होती है, बाद में जो है उसकी हाइट बताई जाती है। ट्वेल्व डब्ल्यू टी यानी कि विंडो है, डबल शटर की है, दो शटर इसके अंदर लगे हुए हैं यहाँ पर। Twelve W T twelve, T stands for double shutter, twelve hundred twelve hundred जो है वो डायमेंशन हो जाएँगे। आगे बढ़े नेक्स्ट। उसके बाद दोस्तों आते हैं डोर के पार्ट्स के ऊपर, एक एक पार्ट जो है उसको देखते हुए चलेंगे और उसके बाद आगे इसको डिस्कस करेंगे। एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग में भी दोस्तों इनको हमने समझा था यहाँ पर, क्योंकि एस्टिमेशन में हम बात कर रहे थे कि देखो अब सीधी सी बात है, पैसा जो है वो इंपॉर्टेंट होता ही है, और स्पेशली जब आप लार्ज स्केल पे कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं तो वहाँ पे हमने क्या बात की थी कि आपके पास कोई दीवार है, उस दीवार के ऊपर अगर आपने प्लास्टर किया या पेंट कर रहे हैं, आप कुछ भी कर रहे हैं, तो पेंटर जो है वो आएगा, दीवार के डायमेंशन लेगा कि जी ये दीवार जो है ये 15 फीट तो ऐसे है, और <clears throat> इसकी अगर डेप्थ की बात करें तो लेट अस से कि 12 फीट या 11 फीट जो है वो आपके फ्लोर की हाइट हो गई। फिर इसके ऊपर पेंट कर दिया, फिर आप उसे बोलेंगे कि यहाँ पे तो डोर था, यहाँ पे तो विंडो भी थी, इनके ऊपर तो पेंट हुआ ही नहीं, इस एरिया का डिडक्शन होगा। तो वहाँ पर हम इन चीज़ों को पढ़े थे कि वहाँ पे कहाँ पे डिडक्शन होना चाहिए, कहाँ पे डिडक्शन नहीं होना चाहिए। अब डोर की भी बात करेंगे तो डोर जो है, आप जब एंटर कर रहे हैं घर के अंदर और डोर के बीच में खड़े हो जाइए आप, तो आपको जो एक साइड में पोर्शन दिखाई देगा यहाँ पे, I am talking about this portion of this wall, ये जो आपको पोर्शन इतना दिखाई देता है या जिसे जैम बोल देते हैं, तो इनका एरिया जो है वो कितना है। डोर सारे के ऊपर थोड़ी ना प्रेजेंट होता है। डोर जो है अनटिल अनलेस आपको स्पेशलाइज्ड डिजाइन जो है वो ना बना रहे हैं फ्रेम की, उसका पूरा फ्रेम जो है वो वॉल की विड्थ के बराबर ही है, तब तक ये सारे पे कवर थोड़ी ना होता है। तो इनके बारे में भी हमने पढ़ा था, वहाँ पे इन टर्म्स को हमने थोड़ा बहुत पढ़ रखा है, वहाँ पर थोड़ा बहुत क्या जितना जरूरत है उतना तो पढ़ ही रखा है, लेकिन एक बार फिर से एक एक की डेफिनेशन की फॉर्म में हम इनको पढ़ लेते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले आता है दोस्तों फ्रेम। फ्रेम से आप सब लोग जो है सब जानते हैं फ्रेम क्या होता है। फ्रेम जो आपने दीवार में फिक्स कर दिया जिसके ऊपर आपका शटर आके लगने वाला है यहाँ पर, तो इसे हम क्या बोल देते हैं, फ्रेम बोल देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है दोस्तों स्टाइल। स्टाइल क्या होता है, sorry, outside vertical member of the shutter ये जो आपको दिखाई दे रहा है आउटसाइड, बाहर बाहर वाले अगर आप बात कर रहे हैं, ये वर्टिकल, सॉरी हॉरिजॉन्टल नहीं होगा, सिर्फ वर्टिकल की बात कर रहे हैं। ये जो आपको वर्टिकल मेंबर यहां से लेके यहां तक दिखाई दे रहा है, आउटसाइड बाहर वाला वर्टिकल मेंबर, तो ये आपके पास क्या हो गया यहां पर, इसे हम कहते हैं स्टाइल कहते हैं। ये आउटसाइड वर्टिकल मेंबर जो होता है किसी शटर का, चाहे वो डोर का हो या विंडो का हो, उसे हम क्या बोल देते हैं, स्टाइल बोल देते हैं। तो I hope it is clear. S T I L E भी हो सकता है, S T Y L E भी आपको लिखा हुआ देखने को मिल सकता है। तो ये आपके पास स्टाइल होता है, पहली चीज। फ्रेम आप जानते ही हैं। नेक्स्ट आता है आपके पास हेड। तो हेड हम किसको बोलते हैं? Upper most horizontal part of a frame. किसी फ्रेम का अपर मोस्ट पार्ट जो है इसे हम क्या कह देते हैं, हेड कह देते हैं। यहाँ पर upper most part of the frame is known as head. Sill क्या हो जाएगा, विंडो के केस में भी आप देखते हैं यहाँ पर, तो जो बॉटम मोस्ट पार्ट है वो क्या हो जाता है, सिल हो जाता है। और door frames are usually not provided with sills. Door frame को हम सिल्स के साथ प्रोवाइड नहीं करते हैं, windows के अंदर जो सिल है वो उसको प्रोवाइड की जाती है। टॉप रेल का मतलब हो जाएगा कि ये जो टॉप मोस्ट हॉरिजॉन्टल मेंबर, अब यहां पर शब्दों का ही खेल है बस, टॉप मोस्ट मेंबर है लेकिन हॉरिजॉन्टल है। टॉप मोस्ट हॉरिजॉन्टल मेंबर को हम क्या बोलते हैं, टॉप रेल बोलते हैं। So top rail is top most horizontal member. फिर उसके बाद आता है लॉक रेल। <coughs> ये क्या है, यहां पर रेल्स लगा रखी हैं आपने, टॉप और बॉटम वाली यहां पर, इनके बीच में भी हो सकती है, टॉप के बीच में और इसके बीच में भी हो सकती है, उसे फ्रीज रेल बोल देते हैं। तो ये होते हैं हॉरिजॉन्टल मेंबर्स, ये हॉरिजॉन्टल मेंबर है, तो टॉप रेल, फिर उसके बाद लॉक वाली रेल आ जाएगी जिसके अंदर आप लॉक इंसर्ट करते हैं यहाँ पर, और उसके बाद आ जाती है बॉटम वाली रेल, बॉटम रेल। तो ये आपकी क्या है यहाँ पर रेल्स रहती हैं। Bottom rail, this is the lower most horizontal member of the shutter. Intermediate या क्रॉस रेल, जो एडिशनल हॉरिजॉन्टल रेल आप फिक्स कर देते हैं टॉप या बॉटम जो आपकी यहाँ पर रेल्स है, इनके बीच में यहाँ पे भी एडिशनल जो है आप चाहें तो डिजाइन के अकॉर्डिंग अगर आपको लगानी है तो आप उनको फिक्स कर दो। फ्रीज रेल मैंने आपको बता दिया कि रॉक रेल और जो आपकी ऊपर वाली लेयर है इनके बीच में आप यहाँ पर एक और रेल लगा देते हैं तो उसे आप फ्रीज रेल बोल देते हैं। फिर आती है दोस्तों आपके पास पैनल। पैनल किसे बोलते हैं? पैनल जो होता है यहाँ पर कोई भी दो रेल्स के बीच में, जैसे आप बात कर लीजिए एक रेल ये आ गई, दूसरी रेल ये आ गई, इनके बीच में यहाँ पे ये जो एरिया इंक्लूड एनक्लोज्ड है इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम कहते हैं पैनल। इस डायग्राम के अंदर अगर आप देखेंगे तो इस डायग्राम के अंदर आपको यहाँ पर एक पैनल ये दिखाई दे रहा है, एक पैनल आपको ये दिखाई दे रहा है। तो ये जो रेल्स के बीच में एनक्लोज्ड वाला एरिया होता है इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं पैनल बोलते हैं। <clears throat> जो भी वर्टिकल पार्टीशन का काम कर रहा है यहाँ पर, इनको वर्टिकली पार्टीशन कर रहा है, इस पैनल को इस पैनल को अलग कर रहा है, तो इसे हम क्या बोल देते हैं, इनको म्यूलियन बोल देते हैं। सिमिलरली windows के अंदर भी ये प्रेजेंट हो सकते हैं और दो शटर्स के बीच में भी म्यूलियन जो है वो प्रेजेंट हो सकते हैं यहाँ पर। तो दो पैनल्स के बीच में यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, म्यूलियन, ये फर्स्ट आ गया है यहाँ पर और ये सेकंड म्यूलियन आ जाता है यहाँ पर।
पैनल हो गया, एरिया जो है शटर के बीच, जो आपके यहाँ पर शटर की रेल्स है उनके बीच में जो एरिया आ जाता है वो आपके पास क्या आ जाता है, पैनल कहलाता है। यहाँ पर होल्ड फास्ट की बात करें तो होल्ड फास्ट आप सब जानते हैं। यहाँ पे अगर आप देखेंगे जिस हिंज के अबाउट यहाँ पर ये रोटेट कर रहा है, जिसके अबाउट ये डोर रोटेट कर रहा है हमारा, तो ये आपको दिखाई दे रही है यहाँ पर हिंज लगी होती है। कम से कम तीन लगाएँगे डोर में, विंडो में कम से कम दो लगाते हैं, ये चीज हमें समझ में आती है यहाँ पर। तो होल्ड फास्ट जो है वो किसकी फॉर्म में होते हैं, माइल्ड स्टील के बने हुए होते हैं, फ्लैट जो माइल्ड स्टील है उसके बने होते हैं। डायमेंशन की बात करें तो 30 M M by six M M के होते हैं, इनकी लेंथ होती है 200 एम एम। कम से कम तीन होल्ड फास्ट आप लगाएँगे डोर के ऊपर। डोर पे अगर आप बात करेंगे तो इस डायग्राम में तो दिख नहीं रही होल्ड फास्ट, ये होल्ड फास्ट नहीं है, इस डायग्राम में तो दिख नहीं रहे, सॉरी। यहाँ पे आप बात कर रहे हैं ये these are hold fast only, ये होल्ड फास्ट ही है, ये भी होल्ड फास्ट है। और आपको उस डायग्राम के अंदर जो दिखा रखे हैं यहाँ पे ये है हिंजेस, <clears throat> यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, हिंज प्रेजेंट है यहाँ पर। <clears throat> हिंज और होल्ड फास्ट में अंतर समझिए। हिंज जो आपका क्या कर रहा है, हिंज तो आपकी डोर को रोटेट करवाने में मदद कर रहा है। ये जो हिंज है आपकी, ये हिंज तो इस डोर को रोटेट करवाने में मदद कर रहा है। हिंज भी आप कम से कम तीन प्रोवाइड करेंगे डोर में। हिंज बस सिर्फ और सिर्फ रोटेट करवा रहा है, और इस फ्रेम को, इस फ्रेम को दीवार के अंदर फिक्स कौन करवाएगा, वो होल्ड फास्ट है। दोबारा से समझ लीजिए अगर कंफ्यूजन क्रिएट हुआ है तो। जो आपके फ्रेम है, इस फ्रेम को दीवार के अंदर फिक्स कौन करवाएगा, ये जो फ्रेम है इस फ्रेम को दीवार के अंदर फिक्स कौन करके रखेगा, वो आपका रखेगा होल्ड फास्ट। ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं, ये जो बाहर फ्रेम के बाहर लगे हुए हैं, जो दीवार के अंदर जाएँगे, ये होल्ड फास्ट होंगे। और अगर आपके डोर को जो रोटेट करवा रहा है वो कौन करवा रहा है, वो हिंज करवा रहा है। तो हिंज भी तीन होंगे कम से कम। और होल्ड फास्ट की बात करेंगे तो होल्ड फास्ट भी आप एक साइड पे कम से कम तीन प्रोवाइड करते हैं, ताकि जो फ्रेम है पूरा ये दीवार के साथ जो है अच्छे से कॉम्पैक्ट रहे। यहाँ पर विंडो की बात करेंगे तो विंडो पे आप दो होल्ड फास्ट जो है वो आप लगाते हैं। हॉर्न्स की बात करें तो हॉर्न जो होता है यहाँ पे आप देखेंगे इस डायग्राम के अंदर कि इस ऊपर वाले हेड का जो टॉप मोस्ट पोर्शन जो होता है फ्रेम का, जिसे हमने कहा था हेड होता है, तो इस हेड का टॉप मोस्ट पोर्शन हेड का कितना पोर्शन जो आगे एक्सटेंडेड है दीवार के अंदर, उसे हम क्या बोल देते हैं, हॉर्न बोल देते हैं। तो इस हेड का हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्शन आगे की तरफ जो प्रोजेक्टेड है उसे हम क्या बोलेंगे, हॉर्न बोलेंगे। This is the horizontal projection of head or sill beyond the face of the frame. It facilitates the fixing of the frame into the wall opening and its length is about 100 mm to 150 mm. इसकी लेंथ जो है 100 से लेके 150 mm के बीच में होती है और इसको आगे प्रोजेक्टेड पोर्शन जो होता है यहाँ पर, तो ये हॉर्न कहलाता है। Then comes शटर सभी जानते हैं, ये पूरी असेंबली जो भी स्टाइल्स रेल्स आप लगा रहे हैं, पैनल्स लगा रहे हैं, ये पूरा क्या हो गया, ये एक शटर, ये इधर दूसरा शटर, दो शटर्स यहाँ पर आपके पास प्रेजेंट है। देन कम सैश क्या होता है? सैश जो है आगे वर्ड बहुत आपको यूज करने में मिलेगा। सैश की बात करते हैं। सैश जो है, अगर आपको यहाँ पर कोई ग्लेजिंग लगानी है या फिर ये कह लीजिए कोई ग्लास अगर आपको फिट करना है, तो ऐसे केस में आप किसका यूज करते हैं, सैश का यूज करते हैं। सैश के अंदर यहाँ पर एक ग्रूव होगा, कट होगा, या फिर ये कह लीजिए जिसके अंदर आप इंसर्ट कर सकते हो कोई भी जो पार्टीशन वाला पीस है, आप चाहे ग्लास यूज कर रहे हो, कोई भी ग्लेज्ड यूनिट अगर आप यूज कर रहे हो, तो ये एक ऐसा फ्रेम है जो कि मदद कर रहा है इसको फिक्स करवाने में। <clears throat> तो सैश क्या है? This is a special type of frame made of light sections and designed to carry glass. A sash consists of two vertical style. दो वर्टिकल स्टाइल जो है इसके अंदर प्रेजेंट रहेंगे, दो वर्टिकल स्टाइल होंगे, जैसे इस डायग्राम में भी आप देख लीजिए। यहाँ पर इसमें भी आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको स्टाइल्स जो है वर्टिकल स्टाइल दिखाई दे रहे हैं और इनके बीच में आपने यहाँ पर <clears throat> ग्लास फिट कर रखा है यहाँ पर। A sash can be divided vertically और हॉरिजॉन्टली बाय प्रोवाइडिंग बार्स। अब ये आपके पास सैश था, इसमें आप बार्स लगा सकते हो, इस बार लगा के आप इसको फर्दर डिवाइड कर सकते हो कि पूरे विंडो फ्रेम के अंदर आपको ग्लास लगाने थे, पूरा बड़ा ग्लास आप लगाना नहीं चाहते तो आप बार्स लगा लो बीच में और फर्दर इसको आप क्या कर दो, डिवाइड कर दो। तो इन्हें हम सैश बार कह सकते हैं या फिर ग्लेजिंग बार बोल सकते हैं। म्यूलियन की बात करें तो म्यूलियन की बात हमने पहले ही ऑलरेडी कर ली कि आप डोर या विंडो को सब डिवाइड कर रहे हो। अगर आप बात करेंगे यहां पर इस फ्रेम के अंदर <clears throat> इस डायग्राम में देखेंगे तो यहाँ पे आपने पैनल्स को सेपरेट कर रखा है म्यूलियन की मदद से। सेम तरीके से आप डोर या विंडो फ्रेम के अंदर, जैसे मान लीजिए ये आपका डोर था तो इस तरफ डोर है, इस तरफ मान लीजिए ये विंडो बना रखी है, तो यहाँ पे भी आपने म्यूलियन लगा रखा है इसको सब डिवाइड करने के लिए। ये हॉरिजॉन्टल म्यूलियन लगा रखा है, तो हॉरिजॉन्टल वाला जो म्यूलियन होता है इसे हम क्या बोलते हैं, ट्रांसम बोलते हैं। हॉरिजॉन्टल वाले को बोलते हैं ट्रांसम, और जो वर्टिकल वाला होता है हमारे पास इसे हम बोलते हैं म्यूलियन बोलते हैं। तो vertical member use to sub divide a door और विंडो ओपनिंग, इसको सब डिवाइड करने के लिए भी हम यहाँ पर म्यूलियन का यूज करते हैं। वर्टिकल वाले को म्यूलियन बोल देते हैं, हॉरिजॉन्टल म्यूलियन जो होता है इसे हम बोल देते हैं ट्रांसम बोल देते हैं। अब कभी-कभी क्या होता है, डोर के साथ हम ऊपर Ventilators भी यूज कर लेते हैं, डोर के साथ ऊपर ही जस्ट वेंटिलेटर जो है यूज कर लेते हैं। जनरली आज के टाइम जो है ये कम यूज होता है, आउट ऑफ फैशन सा हो गया है। अगर आप पुराने घर देखेंगे आज से 10 साल पुराने, तो आपको दिखेगा घर के अंदर भी कि जैसे ये डोर बनी हुई है और डोर के जस्ट ऊपर आपने यहाँ पर वेंटिलेटर भी प्रोवाइड कर रखे हैं। सिमिलरली आपके पास windows हैं, इन windows के ऊपर आपने ऐसे वेंटिलेटर जो है वो प्रोवाइड कर रखे हैं। तो <clears throat> ये होता है वेंटिलेटर अगर आप डोर या विंडो के साथ प्रोवाइड कर रहे हो तो। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों लोअर। लोअर जो है आपको नाम जो है वो शायद नहीं पता हो, लेकिन ये डोर्स आपने देखा होगा जहां पे भी आपको एयर का सर्कुलेशन चाहिए लेकिन दिखे ना, एयर का सर्कुलेशन चाहिए आपको, हवा सर्कुलेट हो जाए, लेकिन प्राइवेसी मेंटेन रहे, बाहर से कोई अंदर देखे तो वो दिखे ना। जनरली आपको जो वॉशरूम होते हैं, बाथरूम के जो Ventilators होते हैं, उनके ऊपर आपको ऐसे दिखते होंगे। जो भी आप यूज करते हैं, एग्जॉस्ट फैन यूज करते हैं, एग्जॉस्ट फैन के जस्ट बाहर आप देखिएगा तो वहां पे लोवर्स प्रेजेंट होंगे, ऐसे इंक्लाइंड मेंबर्स होते हैं जिनसे कि एयर तो जाए लेकिन विजन ना जाए, देख ना पाए, प्राइवेसी जो है वो मेंटेन रहे यहाँ पर। तो ये लोवर्स होते हैं। अब लोवर्स जो है वो कहाँ भी प्रेजेंट हो सकते हैं, वेंटिलेटर, वेंटिलेटर पे भी प्रेजेंट हो सकते हैं, वो जो है वो प्रेजेंट हो सकते हैं डोर के ऊपर भी, विंडो के ऊपर भी प्रेजेंट हो सकते हैं। सो एक ऐसे पीस ऑफ टिम्बर है जो इंक्लाइंड है, इंक्लाइंड प्रेजेंट है, जिनकी वजह से प्राइवेसी भी मेंटेन रहती है और वेंटिलेशन जो है वो भी वहां पर प्रॉपर रहता है। जैम की बात करें दोस्तों तो जैम क्या होता है? अगर आप दरवाजे के बीच में खड़े हो जाओ, बिल्कुल डोर के बीच में खड़े हो जाओ, तो जो भी आपको दीवार का पोर्शन दिखेगा, वॉल का पोर्शन दिखेगा, वहां पर जो प्रेजेंट है वो आप क्या होगा यहां पर, जैम कहलाएगा। यहां पर vertical face of an opening which supports the frame of door and window is known as jamb. अगर आप डायग्राम के थ्रू देखेंगे तो ये आपका डोर था और इस डोर के ये इधर दीवार है, ये पूरी इधर वॉल है, तो डोर के बीच में अगर आप खड़े हो जाते हैं तो आपको जो ये पोर्शन दिखाई देगा ये क्या कहलाता है, ये जैम कहलाता है। Then comes reveal. Reveal क्या होता है? <clears throat> तो रिवील जो होता है वो डो विंडो का जो पोर्शन जो बाहर निकला होता है, दीवार से जो बाहर निकला हुआ होता है या फिर जो एक्स्ट्रा बचा होता है, इसे हम क्या बोलते हैं, रिवील बोलते हैं। ये एक्सटर्नल भी हो सकता है, बाहर की तरफ, अंदर की तरफ भी हो सकता है। तो external jamb of a door और window opening at right angles to the wall face is known as reveal. इस वॉल से ये कितना बाहर आ रहा है, <clears throat> ये जो पोर्शन आपका होता है ये क्या कहलाता है, रिवील कहलाता है। ये जो जैम था जिसकी हम बात कर रहे थे, जो आपको यहां पर दिखाई दे रहा था, उसका कितना एक्सटर्नल पोर्शन जो है वो विंडो से बाहर आ रहा है, इसे हम क्या बोलते हैं, रिवील बोलते हैं। उसे हम क्या बोल देंगे, रिवील बोल देंगे। यहां पर इसको हमने पढ़ा था, एस्टिमेशन में भी पढ़ा था, रिवील को कब कंसीडर करेंगे। फिर आता है दोस्तों एक प्यारा सा नाम जिसे हम बोलते हैं आर्किट्रेव। आप सबने देखा होगा, लेकिन नाम ऐसा आ गया कि मतलब पता नहीं क्या ही है यहाँ पर। आर्किट्रेव की बात करेंगे तो आप जब डोर या विंडो को आपने फिक्स कर दिया, दीवार के अंदर फिक्स कर दिया, तो अब अपीयरेंस अच्छी है। जो बॉर्डर्स है ना, जो कॉर्नर या फिर जहां पे इनका जॉइंट बन रहा है, वहां पे आप क्या यूज करते हैं, एक ऐसी स्पेशल जो आपके पास जो है वुड आती है, ये इंजीनियर्ड आती है या मैन्युफैक्चर्ड होती है, जिससे एक पट्टी होती है एक तरीके की, आप वो फ्रेम के आसपास लगा देते हैं, जिससे कि जो डोर का या विंडो का दीवार के साथ जो जॉइंट बन रहा है वो जॉइंट वहां पर दिखाई ना दे, वो इम्परफेक्शन जो है वो दिखाई ना दे। तो आप क्या यूज कर लेते हो, आर आर्किट्रेव आप यूज कर लेते हो। तो I hope you got this point. ये आपको जो दिखा रखा है, ये क्या दिखा रखा है, एक डोर का फ्रेम है और इस फ्रेम के यहां पर ये फ्रेम खत्म हो रहा था, इसके ऊपर आपने ये आर्किट्रेव जो है वो एक लगा दी। ये एक पट्टी आती है एक तरीके की, जिससे कि आप क्या कर सकते हो, छुपा सकते हो जो जॉइंट है उसको, एक अच्छी अपीयरेंस आप दे सकते हो अपने डोर या विंडो को।
रिवील जैम सेम नहीं है। रिवील जो है वो कितना पार्ट उसका बाहर आ रखा है, एक्सटर्नल पार्ट कितना उसका बाहर आ रखा है, ये दीवार थी, दीवार के राइट एंगल पे कितना वो बाहर आ रखा है, तो वो क्या कहलाता है, रिवील कहलाता है। विंडो के अंदर जनरली हम इसकी बात करते हैं। अब टाइप्स ऑफ डोर की बात करते हैं तो इसके इतने ज्यादा टेक्निकल में जाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ डायग्राम देखेंगे, डायग्राम से ही समझ आ जाएगा। और इसी को अंग्रेजी में पढ़ेंगे तो आ जाएगा वर्टिकल स्ट्रिप्स ऑफ वुड आपने यूज कर रखे हैं, हॉरिजॉन्टल मेंबर यूज कर रखे हैं, horizontal members are known as ledge. फिर उसके बाद ये लेज डोर हो जाएगी, लेज डोर के अंदर फिर उसके बाद आपने ब्रेस भी यूज कर दिया, इंक्लाइन मेंबर भी यूज कर दिए, तो ये क्या हो जाएगी, लेज ब्रेस डोर हो जाएगी यहाँ पर। तो इसमें बैटन्स जो है वो वर्टिकल मेंबर्स होंगे, हॉरिजॉन्टल मेंबर होते हैं, लेज होते हैं, और इंक्लाइंड मेंबर भी आप यूज कर लेते हैं। इसकी लिटरली इसकी शेप ना खराब हो उसके लिए हम यहाँ पे क्या यूज कर लेते हैं, ब्रेस यूज कर लेते हैं। तो लेज डोर्स बोल देते हैं इनको हम, या फिर लेज अगर ब्रेस भी कर रखे हैं आपने तो लेज ब्रेस डोर बोल देते हैं। अगर आपने इनकी फ्रेमिंग भी करवा रखी है तो लेज ब्रेस फ्रेम डोर बोल देंगे यहाँ पर। तो बिल्कुल सिंपल सी चीज है, बस आपको एक बार पिक्चर अगर दिमाग में आ जाए कि हाँ क्या था तो फिर तो उसके बाद एक्सप्लेन करने में कोई दिक्कत ही नहीं है। यही पिक्चर ना हो, सिर्फ और सिर्फ शब्दों में लिखा हो तो मतलब थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, पता नहीं कैसा सा होगा। तो लेज ब्रेसिंग के साथ यूज कर रखा है या ब्रेसिंग के साथ फ्रेम भी यूज कर लिया आपने तो वो आपका हो जाएगा लेज डोर अकॉर्डिंगली कि क्या क्या यूज कर रखा है। फिर उसके बाद फ्रेम एंड पैनल्ड, यहाँ पर फ्रेम का भी यूज किया आपने और ये पैनल्स भी यूज कर रखे हैं। तो फ्रेम एंड पैनल्ड अगर आपका डोर है तो आप ये कह सकते हैं कि this is the type of frame and panel, जिसमें आपके पास अलग-अलग फ्रेम्स अवेलेबल हैं। आपने स्टाइल्स का यूज किया, आपने यहाँ पर म्यूलियंस का यूज कर लिया और <clears throat> रेल्स का यूज करके बीच में पैनल लगा रखे हैं आपने इसमें, तो फ्रेम्ड एंड पैनल डोर हो जाता है आपके पास। उसके बाद आता है ग्लेज्ड या फिर सैश डोर। अभी थोड़ी देर पहले ही हमने बात की थी कि सैश जो है एक ऐसा मेंबर होता है जिसके अंदर ग्रूव होता है या कट होता है, जिसके अंदर ग्लास लग सकता है यहाँ पर। तो ग्लेज्ड या फिर सैश डोर जो होते हैं उसके अंदर क्या हो जाएगा, यहाँ पर एक ऐसा डोर। अब तक देखो, अब हम हो गए हैं सिविल इंजीनियर, अब तक हम क्या बोलते थे कि घर पे कोई कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, भैया ऐसा डोर बनवाना है जिसमें आधे में शीशा लगा हो आधे में लकड़ी लगी हो। लेकिन अब क्या हो गए हैं, अब आप अंग्रेज हो जाएँगे, अब आप क्या बोलेंगे, सैश डोर बनवाना है, ग्लेज डोर बनवाना है, and it should be partly glazed या I want it completely glazed, fully glazed. तो ये क्या हो जाते हैं, ग्लेज्ड या फिर सैश डोर हो जाते हैं, जिसके अंदर आप बीच में यहाँ पर सैश का यूज करके और इसके अंदर जो भी ग्लेजिंग करवानी है या जो भी आपको ग्लास फिट करवाना है वो आप यहाँ पर फिट करवा सकते हो। तो ये ग्लेज्ड या सैश डोर हो जाते हैं। अंग्रेजी में आप जितना मर्जी लिख लो, अगर आपको डायग्राम एक बार, आपने एक बार फोटो देख रखी है तो आप इसे कभी भूलेंगे नहीं। अब इंग्लिश में डेफिनेशन जो है, अगर आपने ये देखा नहीं है कभी तो इंग्लिश में डेफिनेशन आएगी ऐसी आएगी, एक ऐसा मेंबर जिसके अंदर ग्रूव होता है, that is use to construct a type of door whether partly और completely glazed then it is known as, फिर चार ऑप्शन दे देगा आपको, उसमें एक नाम होगा सैश डोर, तो तब समझ नहीं आएगा। लेकिन अगर एक बार देख लिया कि दिस इज सैश तो आप समझ सकते हैं। उसके बाद आता है दोस्तों फ्लश डोर। फ्लश डोर के अंदर क्या होता है, ये आजकल बहुत ज्यादा ट्रेंड के अंदर है, मतलब कम से कम आप ये कह लीजिए फोर टू फाइव थाउजेंड के अंदर ये आपको जो है मार्केट के अंदर अवेलेबल हो जाएगा। और इसके जितने भी फास्टनर हैं या जो भी इसके अंदर पार्ट्स लगेंगे वो सारे लग लगा के साढ़े चार पाँच हज़ार में आपको डोर मिल जाता है। यहीं पे आप एक प्रॉपर वुडन डोर अगर आप बनवाने जाएंगे तो वो प्रॉपर वुडन डोर जो है वो आपको सात से आठ या दस हज़ार तक पड़ जाता है। तो ऐसे में ये बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक होते हैं, इनकी अपीयरेंस बहुत अच्छी होती है। इसके अंदर क्या होते हैं, अंदर इसके इंटरनल स्ट्रक्चर के अंदर क्या होंगे, यहाँ पर फ्रेमवर्क बना होगा, फ्रेम बने होंगे जिसके अंदर आपने रेल्स यूज कर रखे हैं, स्टाइल यूज कर रखा है, और उसके बाद आप इसको प्लाईवुड से आप कवर कर देते हो और एक अच्छी अपीयरेंस जो है आप इसके ऊपर सनमाइका या कोई भी एक अच्छी लेयर लगा सकते हो। बस एक वो लेयर जो है वो अच्छी अपीयरेंस दे देगी। इंटरनल जो फ्रेम है वो इसको क्या कर रहा है, वो सपोर्ट कर रहा है यहाँ पर। और ऐसे डोर जो होते हैं वो क्या होते हैं, ये ज्यादा ड्यूरेबल भी होते हैं और जो भी मैन्युफैक्चरर ब्रांड्स होते हैं वो आपको इसके ऊपर दस साल पंद्रह साल की वारंटी भी देते हैं कि ये जो है खराब नहीं होंगे, इसके अंदर कुछ भी इशू आएगा तो हम फिक्स करके जाएंगे या नया देंगे आपको। तो जो ट्रेडिशनल हमारे डोर्स थे जिनके अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है, टर्माइट्स की प्रॉब्लम आ जाती है, स्वेलिंग की प्रॉब्लम आ जाती है, उसके अंदर वो जल्दी खराब हो जाते थे, महंगे भी पड़ते थे, उनकी पॉलिशिंग भी बहुत महंगी पड़ती है, उनकी पॉलिशिंग बहुत ज़्यादा महंगी पड़ती है। तो ऐसे कंपैरिजन में ये जो फ्लश डोर्स होते हैं जो आजकल चलते हैं, ये बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट भी रहते हैं और ड्यूरेबल भी रहते हैं यहाँ पर। और क्योंकि ये इंडस्ट्रीज में मैन्युफैक्चर होते हैं तो इनकी जो स्ट्रेंथ है वो भी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों लोवर डोर। जैसा कि हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं लोवर्स की, तो वो विंडो के अंदर भी प्रेजेंट हो सकते हैं, डोर में, वेंटिलेटर्स में भी, कहीं भी। तो ऑफिस वगैरह में आपने देखा होगा वहां पर कि ऑफिस में जो अंदर बॉस बैठे हैं, ठीक है, ऐसा नहीं लगना चाहिए कि हाँ बाहर से क्लियरली दिख रहा है, बॉस तो काम कितना करते हैं सबको पता है, लेकिन फिर भी बहुत काम करते हैं। तो प्राइवेसी जो है that should be maintained यहाँ पर, तो उसके लिए आप इनको यूज कर सकते हैं जहाँ पे भी वेंटिलेशन चाहिए, साउंड चाहिए कि हाँ पता लगता रहे बाहर क्या चल रहा है, तो <clears throat> लोवर डोर। कोलैप्सिबल, ये तो हमने सबने देखे हैं कोलैप्सिबल, जनरली घर की पार्किंग के अंदर यूज होते हैं ये, यहाँ पर लिफ्ट के अंदर आपने देखे होंगे इनको, तो ये कोलैप्सिबल गेट जो है ये <clears throat> यूज कर सकते हैं। Then comes revolving door. Revolving door कहाँ कामयाब होते हैं, जहां पर भी एक्सट्रीम टेम्परेचर है ना, या तो बाहर बहुत ज्यादा गर्मी है या बाहर बहुत ज्यादा ठंड है, तो आपने क्या किया, आप घर के अंदर अगर आप एंटर हो रहे हैं या बिल्डिंग घर के अंदर तो कहाँ यूज होंगे, बड़ी बिल्डिंग्स में अगर आप एंटर हो रहे हैं तो बार बार वो डोर खुलेगा, और जो आपके पास जो पब्लिक बिल्डिंग्स हैं उनके डोर आपको पता है कि वो लार्ज साइज के होने ही होने चाहिए, तो वो बार बार अगर डोर खुलेगा और बार बार डोर अगर बंद होगा तो वहां पर जो अंदर की एयर कंडीशनिंग है वो खराब हो जाएगी और बाहर की जो विंड है वो अंदर आ जाएगी, तो ये डिस्टर्ब होती है। ये डिस्टर्ब ना हो उसके लिए हम क्या यूज कर सकते हैं, रिवॉल्विंग डोर का यूज कर सकते हैं। और ये रिवॉल्विंग डोर जो है मैनुअल भी हो सकते हैं कि मैनुअली जो पर्सन एंटर कर रहा है वो इसको रोटेट करता हुआ लाए और एंटर कर जाए। और आजकल तो आपको पता है कि हर चीज जो है वो सेंसर्स पे चलती है, तो सेंसर के थ्रू वो जैसे कोई पर्सन आएगा तो वो रिवॉल्व करना शुरू कर देगा और वो अंदर एंटर हो जाएगा। तो ओवरऑल एट एनी टाइम एक आपके पास <clears throat> क्लोजर जो है वो रहेगा यहाँ पर, तो मिनिमम से मिनिमम अमाउंट ऑफ एयर का सर्कुलेशन होगा बाहर से अंदर या अंदर से बाहर, तो अंदर की जो एयर कंडीशनिंग है वो मेंटेन्ड रहेगी यहाँ पर।
पार्क वाला जो रिवॉल्विंग डोर होता है वो अलग होता है। पार्क वाले का भी मतलब कॉज यही होता है कि एट एनी टाइम क्लोज रहे, वो कोई एनिमल्स वगैरह उसके अंदर एंटर ना कर जाए, ये होता है बस उसका रीजन। तो एट एनी टाइम जो है एक क्लोजर मेंटेन रहे। इसी तरीके से इसमें देख लीजिए कि जो भी पर्सन आएगा वो यहाँ आएगा, यहाँ आएगा, और जब वो घूमता हुआ आएगा तो एट एनी टाइम एयर जो है वो क्लोज्ड है, सिर्फ और सिर्फ इतना सा सेक्शन एयर का रहेगा यहाँ पर। और एज कंपेयर टू एक अगर ट्रेडिशनल डोर की बात करें तो जब वो खुलेगा बंद होगा तो वो खुद ही हवा को इतनी पुश कर देगा या बाहर की हवा को खींच लेगा। तो ऑब्जेक्टिव में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा हुआ है कि कौन सा डोर यूज करते हैं जहां पर आपको एयर कंडीशन बिल्डिंग्स होती है या जहां पर बहुत कम टेम्परेचर है, मतलब माइनस में टेम्परेचर चल रहा है, ऐसी कंट्रीज में अगर आप बात करेंगे तो बाहर का टेम्परेचर बहुत कम होता है, तो अंदर का टेम्परेचर तो उन्होंने एम्बिएंट टेम्परेचर कर रखा होता है, तो बार बार डोर अगर खुलेगा तो वो दिक्कत होगी, तो इसीलिए आप रिवॉल्विंग डोर जो है उसका आप इस्तेमाल कर सकते हो। <coughs> फिर आते हैं रोलिंग शीट वाले जो डोर होते हैं या जिन्हें हम शटर्स बोल देते हैं, इनके बारे में तो किसको नहीं पता। ये आपके जनरली जहाँ पे भी आपको गैराज है या फिर शॉप्स हैं उनके अंदर आप यूज़ कर सकते हैं इसको। ऐसा तो नहीं यूज़ करते हैं कि घर के अंदर ही इसको यूज़ कर लो, घर में यूज़ करते हैं इनको, लेकिन घर में भी जहाँ पे आपकी पार्किंग एरिया है, गैराज है या कोई स्टोरेज है वहाँ पे यूज़ कर लेते हैं। मेन अपना जो घर होता है <clears throat> उसके डोर की जगह तो नहीं यूज़ करते हैं। Rolling sheet shutter door, so storage के पर्पज से, कमर्शियल पर्पजेज में इनका यूज़ होता है। स्लाइडिंग डोर की बात करें दोस्तों तो आजकल ये बहुत ज़्यादा ट्रेंड में देखने को मिलते हैं आपको। जहाँ पे भी आप अगर आप कोई अच्छी जगह पे अगर आप घर खरीदने जाते हैं, अच्छी जगह पे अगर आप फ्लैट देखते हैं तो <clears throat> वहां पे आपको स्लाइडिंग डोर दिखेंगे। इनका फायदा क्या है, एक तो ओवरऑल जो कंस्ट्रक्शन है वो इसका बहुत मतलब चीप पड़ जाता है, क्योंकि मेजरली इनके अंदर ग्लास जो है वो यूज हो जाते हैं। यहाँ पर ये डोर जो है वो स्लाइड होके जाएगा। दूसरी चीज, ये रूम के अंदर स्पेस नहीं लेते हैं। अब आपको पता है कि जो भी सिटीज के अंदर जो भी कंस्ट्रक्शन होते हैं बहुत ही लिमिटेड साइज के रूम्स होते हैं वहां पर, तो वहां पे अगर आप डोर या विंडो की ओपनिंग बना रहे हो तो वो भी ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट कर देता है। अब हमारे ये यही चीजें जो है वो स्मार्ट engineering में आती हैं कि एक तो आप एक ट्रेडिशनल डोर बनाओ, वो ट्रेडिशनल डोर जब खुलेगा तो चार फीट का डिस्टेंस जो है वो रूम के अंदर गैप कवर कर लेगा, वो चार चार फीट का वो गैप वो ले लेगा। फिर आपने विंडो भी बना रखी है, विंडो भी खुलेगी, दो दो फीट के वो डिस्टेंस ले लेंगे यहाँ पर, तो अंदर के स्पेस को वो खराब कर रहे हैं। तो इसी वजह से स्लाइडिंग वाले जो है वो क्या कर देंगे, वहां पे आपकी हेल्प कर देंगे, अपीयरेंस भी अच्छी रहेगी। और स्लाइडिंग डोर को जनरली जो है ऐसे जहां पे आपको स्ट्रेंथ चाहिए वहां तो इनको नहीं यूज करेंगे, वहां पे तो आप एक स्ट्रॉन्ग जो डोर है वही यूज करेंगे। लेकिन आप बात कर लीजिए बालकनी की बात कर रहे हैं, या फिर अगर आप फोर्टीन फ्लोर फिफ्टींथ फ्लोर पे हैं बिल्डिंग में, तो वहां पे कौन सा कोई बालकनी से बाहर से आ रहा है, तो वहां पे आप इनका यूज कर सकते हो। स्पेस जो है उसका ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन हो गया। ये डोर जो है या जो विंडो है, ये एक ही चीज आपका डोर और विंडो का पर्पस सर्व करेगी। थोड़ा सा खोल लो अगर आपको वेंटिलेशन चाहिए तो, बालकनी में जाना है पूरा खोल के चले जाओ। अब यहाँ पे तो स्लाइडिंग डोर जो है ये यूज कर सकते हैं आप वहां पर जहां पर स्ट्रेंथ जो है इतनी ज्यादा आपको नहीं चाहिए, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि ग्लास ही यूज होता है मेजरली इसके अंदर, तभी इसका फायदा है कि एयर आ पाए और पता लगे आपने एल्यूमिनियम शीट से कवर कर दिया फिर जो लाइट है वो प्रॉपरली जो है उसका सर्कुलेशन नहीं होगा, लाइट जो है वो पास नहीं होगी इसके थ्रू। तो बीच में ग्लास यूज करते हैं हम जनरली, तो स्लाइडिंग डोर यूज कर सकते हैं। फिर उसके बाद आती है दोस्तों स्विंग डोर। स्विंग डोर आपने देखी होगी, हॉस्पिटल्स में देखी होगी, कई जगह देखी होगी आपने, जहां पे भी डोर अपने आप बंद हो जाते हैं, अपने आप स्विंग हो जाएंगे। तो इसके अंदर हम यूज करते हैं यहाँ पर डबल स्प्रिंग की हिंज होती है, डबल स्प्रिंग की स्पेशल हिंज होती है, जो क्या करेगी, आप हल्का सा धक्का देके गेट को खोलो, डोर को खोलो, और फिर वो बाद में अपने आप जो है वो बंद हो जाएगा यहाँ पर। तो ये कौन से डोर होते हैं, स्विंग डोर्स होते हैं यहाँ पर। इनके ऊपर जो है प्रेजेंट रहेंगी मशीन जो कि ऑटोमेटिकली इनको क्या कर देती हैं, क्लोज कर देती हैं, या फिर ये स्पेशल जो स्प्रिंग हिंज है ये प्रेजेंट रहेगी यहाँ पर, डबल एक्शन स्प्रिंग हिंज बोलते हैं इसको हम। हाँ, ऑपरेशन थिएटर में और बहुत जगह देखने को मिलती है आपको, तो ये आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद आते हैं विंडो के टाइप पे। विंडो जो है वो क्या क्या टाइप की हो सकती हैं, तो पहली आती है दोस्तों आपके पास केसमेंट windows. केसमेंट विंडो की बात करें तो केसमेंट जो है जो मतलब डोर, ठीक है, बस अंग्रेजी नाम दे दिया इसको सीबीएसई वालों ने, तो केसमेंट विंडो हो गया ये यहाँ पर जो डोर की तरह खुलती है, they are known as casement windows. फिर उसके बाद आती है दोस्तों double hung windows. Double hung windows जो है ये क्या होती हैं, इसके अंदर एक ऊपर एक नीचे, ट्रेन में जाते हैं वहां पे आपको दिखती है सेम वैसी विंडो की, ये क्या हो सकती है, स्लाइड हो सकती है। यहाँ पर इस तरीके से वर्टिकली स्लाइड होगी, यहाँ पर कट्स होंगे या ग्रूव्स होंगे जिनके अंदर ये ऊपर नीचे जो है वो स्लाइड हो सकती हैं। तो ये कौन सी होती है, डबल हंग windows होती हैं। Then comes कि एक बीच में यहाँ पर पाइवोट प्रेजेंट होगा, एक जगह से इसको बस ऐसे पकड़ रखा है, जब ऐसे पकड़ लिया तो अब ये क्या हो सकती है, इस तरीके से ओपन या क्लोज हो सकती है। तो इसे हम क्या बोल देते हैं, ये पाइवोटेड windows होगी। पाइवोट कर दिया एक पॉइंट के ऊपर या पीवट कर दिया, जो भी आप समझ लीजिए। यहां से हमने इसको बांध रखा है, बाकी इसकी मूवमेंट हम करवा सकते हैं। मूवमेंट करवाते वक्त, इंस्टॉल करते वक्त जो समझदार कारपेंटर होगा वो कैसे इसको इंस्टॉल करेगा, वो इसको ऐसे इंस्टॉल करेगा कि इसका जो सरफेस अंदर आ रहा है, ये वाला सरफेस, अगर मैं इसी इमेज की बात करूं, इस इमेज के अकॉर्डिंग अगर आप देखेंगे तो जो टॉप सरफेस है वो अंदर की तरफ आना चाहिए। ऐसा क्यों होना चाहिए? क्योंकि अगर बारिश आई और उसने उल्टा लगा दिया और आपकी जो विंडो है वो खुली हुई है, अब ये वाला सरफेस मान लो बाहर की तरफ है तो बारिश आएगी, बारिश का पानी इसमें आएगा और वो सीधा अंदर। तो इसीलिए जो टॉप सरफेस है वो इंक्लाइंड या टॉप सरफेस जो है वो अंदर की तरफ आना चाहिए, बॉटम वाला बाहर की तरफ आना चाहिए इन केस ऑफ अ रेन। तो जहां पे भी आप इनका यूज कर रहे हैं। स्लाइडिंग windows की बात करें तो ये स्लाइड हो जाती हैं, इधर एल्यूमिनियम की यूज होती हैं, आजकल बहुत अच्छी होती हैं, मतलब खराब नहीं होती। आजकल पीवीसी की, एल्यूमिनियम की इतनी अच्छी अच्छी डोर्स windows जो हैं वो आने लग गए हैं कि जो हमारे ट्रेडिशनल जो चल रहा था वुडन वाला, अब वुडन जब आपको बहुत ही ज्यादा पैसे हैं, अंधा पैसा है, तब आप यूज करते हैं, वरना आजकल उसके ऑल्टरनेटिव बहुत ज्यादा अच्छे प्रेजेंट हैं जो कि कॉस्ट इफेक्टिव भी हैं और बहुत ज्यादा ड्यूरेबल भी रहते हैं और लाइट इन वेट भी रहते हैं यहाँ पर।
तो स्लाइडिंग विंडो आती है, स्लाइडिंग विंडो के अंदर आप इसको क्या कर सकते हैं, आप इजीली स्लाइड कर सकते हैं। वहां पे प्रॉब्लम हो जाएगी जहां पे बहुत ज्यादा आंधी चलती रहती है, धूल मिट्टी आती रहती है, तो बीच बीच में इसके जो ग्रूव है वो भरते रहेंगे, तो हर दस दिन में आपको रचते रहना कि हाँ निकालो, अब स्लाइड नहीं हो रही है, तो वहां थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। Otherwise these are very much effective या वेरी नाइस। तो स्लाइडिंग मत यूज करो, एल्यूमिनियम की यूज कर लो, लेकिन वैसे ओपन होने वाली कर लो। Then comes louvered windows. Same तरीके से जैसे हमने बात की थी, डोर्स के अंदर लोवर्स प्रेजेंट होते हैं यहाँ पर, तो एयर को पास होने देंगे लेकिन प्राइवेसी आपके मेंटेन रहेगी। फिर उसके बाद आ जाती हैं सैश या फिर जो ग्लेज्ड windows, सेम तरीके से ग्लासेस फिक्स होंगे, इसके ऊपर ग्लेजिंग जो है वो आप कर सकते हैं। कॉर्नर windows की बात करें, कॉर्नर विंडो जो है ये भी दोस्तों आजकल अगर आप मान लीजिए कोई भी नया कंस्ट्रक्शन देखेंगे तो वहां पे आपको ये कॉर्नर वाली windows जो है ये देखने को मिलती है। कॉर्नर विंडो जो है वो बहुत इफेक्टिव रहती है। कुछ आर्किटेक्ट तो मानते हैं डिजाइन पुराना हो गया, लेकिन अगर इसको यूज के हिसाब से देखें ना तो यूज के हिसाब से ये कॉर्नर windows बहुत ज्यादा इफेक्टिव रहती हैं। एक तो आप दो साइड का आपको एक्सेस मिलता है, आप इधर भी देख सकते हैं, आप इधर भी देख सकते हैं फॉर अ पॉजिटिव इंटेंशन, ठीक है। तो आप अगर घर में बैठे हैं, बाहर देखना है, इधर भी देख सकते हैं, इधर भी देख सकते हैं, आंटियों के लिए बहुत ज्यादा इफेक्टिव हो जाएगी। अब इसमें दो तरफ का विजन मिला, दो तरफ से लाइट मिलेगी आपको कि अगर सन की पोजीशन के हिसाब से देख लीजिए आप चाहे तो जैसे भी देख लीजिए, दो तरफ से आपको लाइट जो है वो मिलेगी यहाँ पर, तो विजन मिल रहा है, लाइट मिल रहा है। विंड की डायरेक्शन, हवा जो है अगर वो इस डायरेक्शन में चली, इस डायरेक्शन में चली तो भी आपके पास यहाँ से एयर का एक्सेस मिलेगा, सर्कुलेशन जो है वो अच्छा होगा। इस डायरेक्शन से चली तो भी एयर का सर्कुलेशन जो है वो बहुत अच्छा होगा यहाँ पर। तो ये कॉर्नर windows जो है अगर कहीं पे सूटेबल हो पाए, जब भी आप कोई कंस्ट्रक्शन करवाएं अपने घर में या जैसे भी, तो आप ऑप्ट कर सकते हैं। उसके बाद आती है दोस्तों, नेक्स्ट आती है गेबल या डॉर्मर windows. गेबल या डॉर्मर विंडो जो है, अब ये कंफ्यूजिंग सी होती है, इनमें डिफरेंस क्या है। जो बचपन में हम झोंपड़ी बनाते थे या जो बचपन में हट बनाते थे हम इस तरीके से, तो इस हट के अंदर ये वाला जो पोर्शन था जहां पे आप gate बनाते थे, इस gate के ऊपर अगर आप यहाँ पर विंडो बना देना तो ये कौन सी विंडो हो जाएगी, ये गेबल वाली हो जाएगी। यहाँ पर जो इस ट्रायंगुलर पोर्शन के अंदर होती है, इस ट्रायंगुलर पोर्शन में जो विंडो होगी वो गेबल। डॉर्मर की बात करें तो ये जो पिच होती है या जो स्लाइडिंग वाली साइड होती है, इसके ऊपर जो आप विंडो बना देते हैं यहाँ पर, ये बाहर की तरफ निकली हुई, वो क्या कहलाती है, डॉर्मर कहलाती है। तो इस डायग्राम के थ्रू क्लियरली आप देख सकते हैं कि यहाँ पर गेबल, यहाँ पर क्या होती है, डॉर्मर जो बाहर की तरफ निकल रही है। ये इनमें बेसिक सा डिफरेंस है। चलो आगे बढ़ें। यहाँ कोई आंटी होगी तो गुस्सा करेगी सर, पता नहीं मुझे दोस्त की आंटियां भी पढ़ रही हैं या नहीं पढ़ रही। वो गुस्सा नहीं करेंगे, वो कहेंगे कोई बात नहीं, मार लो ताने, काम की चीज़ तो पता लग गई, वही करवाएंगे अपन। टाइप्स ऑफ windows पे आ जाते हैं। टाइप्स ऑफ windows में अगला टाइप आपके पास आ गया जो बाहर की तरफ निकली हुई होती हैं, जो आपका फ्रेम है उससे थोड़ा सा बाहर की तरफ। इनको आप कहाँ पे यूज करवा सकते हो, इनको आप जहाँ पे यूज करवा सकते हो कि आपको एक्सेस चाहिए थोड़ा सा, कि आप अपने घर का, मान लीजिए आपके घर का डोर जो है ये साइड में है, आप अपने घर के अंदर एंटर हुए, आपका घर कुछ इस प्रकार से है और यहाँ पे आपने थोड़ी सी जगह खाली छोड़ रखी है ताकि आप पार्किंग वार्किंग कर सकें। तो आपका कंस्ट्रक्शन यहाँ तक का है, तो आप यहाँ से घर के अंदर ऐसे एंटर हो गए, यहाँ पे आपका एंट्रेंस है, ये आपका मेन गेट आ गया यहाँ पर। तो आपको ये चाहिए कि आप यहाँ से इधर से देख पाएँ बाहर कौन आया है कौन नहीं आया। अगर कोई स्ट्रेंजर पर्सन एकदम से आ रहा है तो आप बाहर का एक्सेस अगर आपको चाहिए तो एक, एक रीज़न बता रहा हूँ ये, बाकी तो और जो वेंटिलेशन है वो भी बहुत सारे रीज़न हो जाएंगे। तो आप इस विंडो को अगर आप ऐसे थोड़ा सा बाहर निकलता हुआ बना सकते हैं तो आपको इजीली थोड़ा सा विजिबिलिटी मिल जाती है बाहर की, बाहर का एरिया जो है आप देख सकते हैं। सिमिलरली ये थोड़ा सा आर्किटेक्चरल फीचर्स ही होते हैं कि अगर आप कंस्ट्रक्शन करवा रहे हैं, मान लीजिए जो भी रूम यहाँ का था, तो जब भी आप कंस्ट्रक्शन करवा रहे हैं तो ये एक एडिशनल चीज हो गई कि अगर आप जो यहाँ पे रूम था उसको बजाय ऐसे कंस्ट्रक्ट करवाने के, इसको अगर थोड़ा सा बाहर लगा दें आप यहाँ पर थोड़ा सा बाहर लगा के और इसके ऊपर एक यहाँ पर विंडो प्रोवाइड कर दें, वन फीट की हो जाए वो, तो वो आपको एक अच्छा जो है बाहर तक का एक्सेस जो है वो प्रोवाइड कर देती है। So these are just a part of छोटी छोटी चीजें होती हैं, लेकिन जो आपके आगे चल के जो आपके आर्किटेक्चरल फीचर जो हैं ये वाले, ये बहुत ज़्यादा हेल्प कर देते हैं आपके एक्चुअल स्ट्रक्चर के अंदर। तो छोटी छोटी बातें, ये totally depends on your architect. उसके बाद दोस्तों ये तो हो गई आपकी बे विंडो बोलते हैं हम इसको। ये बे विंडो जो है एक्सटर्नल वॉल से बाहर निकलेंगी, प्रोजेक्ट बाहर की तरफ करेंगी, they project outside the wall. उसके बाद आती है नेक्स्ट, ये windows जो हैं आपकी, जिन्हें हम बोलते हैं क्लैरे क्लेरेस्टोरी विंडो। क्लेरेस्टोरी विंडो जो होती हैं ये बिल्कुल सीलिंग के साथ में लगती हैं। यहाँ पर जनरली जहाँ पर आप देखते होंगे बेसमेंट के अंदर, मान लीजिए आपने कॉलेज में देखा होगा, आपके कॉलेज के बेसमेंट जो है वहां पे भी मान लीजिए लाइब्रेरी बना रखी है, कुछ भी बना रखा है, तो उस बेसमेंट की ग्राउंड लेवल से वो थोड़ा सा ऊंची है, उसकी जो सीलिंग है वो ग्राउंड लेवल से थोड़ा सा ऊपर है। मतलब यहाँ पे लोग जो हैं वो चल रहे हैं, लेकिन ये windows जो हैं आपको ऐसे दिखती हैं बाहर, तो वहां पे आप यूज कर सकते हैं। यानी जनरली जो ऐसे रूम्स जो बेसमेंट में होते हैं लेकिन उनका जो टॉप सीलिंग है वो बस ग्राउंड लेवल से थोड़ा सा ऊपर है, तो वहां पे आप इनको यूज कर लो तो वेंटिलेशन जो है वो थोड़ा सा अच्छा हो जाएगा। या फिर अगर आप ग्राउंड लेवल पे हैं फिर भी आप इनको यूज कर रहे हैं तो अपीयरेंस जो है, जहां पे भी आपको अच्छी अपीयरेंस चाहिए होती है, जैसे आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है तो अच्छा लग रहा है देख रहे हैं थोड़ा सा, तो वहां पे आप इनको यूज कर सकते हैं। टॉप ऑफ द सीलिंग के पास में आप इनको यूज करते हैं, क्लेरेस्टोरी जो विंडो होती है इनको। उसके बाद ये ऐसी जगह जहां पे इधर भी घर है आपका, इधर भी मान लीजिए दिल्ली में आप बात कर रहे हैं, यहाँ पे एक घर, यहाँ पे ये घर, यहाँ पे ये घर, अब साइड में तो windows बनेंगी नहीं, तो क्या हो गया, मान लीजिए बहुत छोटा छोटा डिस्टेंस है बीस तीस फीट का जो आपके पास यहाँ पर विड्थ है आपके घर की, तो ऐसे केस में इधर तो विंडो बनेगी नहीं, इधर तो विंडो बनेगी नहीं, फ्रंट में ज़्यादा से ज़्यादा आप बना सकते हो, यहाँ पे बना ली, लेकिन फिर भी अंदर का वेंटिलेशन जो है जब प्रॉपर नहीं रह पाए, मान लीजिए आपका हॉल जो है वो यहाँ पे है, इसके अंदर प्रॉपर एयर नहीं आ पा रही है, तो उसके लिए आप क्या यूज़ कर सकते हो, इनका यूज़ कर सकते हो, लेंटर्न विंडो, या जो छत के ऊपर फ्लैट स्लैब जो होती है, फ्लैट रूफ जो होती है, उसके ऊपर हम इनको यूज़ करते हैं। इंक्लाइंड के ऊपर जो आप यूज करते हैं, जो पिच रूफ होती है उनके ऊपर अगर आप यूज करते हैं तो इसे हम बोलते हैं इसे हम बोलेंगे स्काईलाइट वाली विंडो। तो लेंटर्न में और स्काईलाइट में डिफरेंस क्या है कि लेंटर्न जो आप प्रोवाइड कर रहे हैं, लेंटर्न प्रोवाइड कर रहे हैं आप फ्लैट रूफ के ऊपर, स्काईलाइट जो आप प्रोवाइड कर रहे हैं वो इंक्लाइंड के ऊपर। अब जो बड़े लोग हैं वो क्या प्रोवाइड करेंगे, लेंटर्न प्रोवाइड करेंगे, और हम लोग क्या कर देते हैं, हम लोग सिंपल एक आयरन की जो ग्रिल होती है या जो जाली होती है या जाल बोल देते हैं जिसे, वो आँगन के ऊपर लगा होता है। आपने देखा होगा हमारे घरों में ऐसे ही होता है। तो लेंटर्न विंडो जो है वो डिपेंड करता है कि आपको कैसे प्रोवाइड करनी है, आपको इसके अंदर ग्लास यूज करना है। अब ग्लास वगैरह ये जनरली जो भी हम देखते हैं ये ऐसी कंट्रीज के होते हैं जहां पे temperature most of the year जो है वो कम ही रहता है, तो वो ग्लास यूज कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि हीट आएगी, लाइट आएगी और हीट अंदर ही मेंटेन रहेगी। लेकिन यही अगर हम यूज कर लें हमारे यहाँ पर जहाँ इतनी गर्मी पड़ती है तो वो तो पूरे घर को क्या बना देगा, एकदम भट्टी की तरह बना देगा। तो इसीलिए आप, हम जो ऑल्टरनेटिव चूज कर लेते हैं वो हम यही चूज कर लेते हैं कि यहाँ पर जाली लगा सकते हैं, हम फाइबर इसके ऊपर रख सकते हैं, कभी बारिश आ गई तो इसको कवर कर दिया, और वैसे जो है proper ventilation of air and light जो है वो मेंटेन रहे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आते हैं दोस्तों वेंटिलेटर के ऊपर। वेंटिलेटर सबको पता है वेंटिलेटर जो है वो कैसे होते हैं। अगर आप देखेंगे डोर के साथ वेंटिलेटर लगा हुआ तो ऐसे हो सकता है। जो बहुत ही पुराने घर में अगर आप देखेंगे तो आपको ऊपर जो है वहां पे भी दिखाई देते हैं वेंटिलेटर, दीवार के अंदर भी सेपरेटली लगा हुआ भी। यहाँ पर विंडो के साथ में भी आप ऊपर वेंटिलेटर जो है वो प्रोवाइड कर सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन योर रिक्वायरमेंट कि आपकी ज़रूरत कैसी है, आपको दिखने में अपीयरेंस जो है वो कैसा चाहिए, ये सारी चीज़ें भी आ जाती हैं। डेजिग्नेशन की बात आएगी तो वेंटिलेटर जो है वो बेचारा इतना ज़्यादा नहीं है डिमांडिंग, सीधा सा है। टेन वी सिक्स, इसके अंदर मतलब क्या है यहाँ पर कि उसके विड्थ टेन मॉड्यूल है या फिर वन थाउजेंड एम एम, हाइट की बात करें तो सिक्स। वेंटिलेटर इज वेंटिलेटर, बस इसमें कोई शटर वटर की पंचायती नहीं है। तो टेन वी सिक्स, टेन विड्थ हो गई, सिक्स जो है सिक्स मॉड्यूल उसकी हाइट हो गई। मॉड्यूल जो है एक मॉड्यूल में हंड्रेड एम एम होते हैं, ये याद रखना। उसके बाद दोस्तों अगले कंपोनेंट के ऊपर आते हैं। अगले कंपोनेंट आते हैं हमारे फ्लोर्स आती हैं, वॉल्स आती हैं, रूफ आती हैं। तो अब चलते हैं फ्लोर की तरफ। फ्लोर की बात करें तो एक सिंपल सी चीज आप ऐसे समझो, जो हम जानते हैं, जो हम डे टू डे लाइफ में यूज करते हैं, लेकिन हम कभी-कभी गड़बड़ कर देते हैं उसमें। फ्लोर किसको बोलते हैं? आप बोलते हैं ना ground floor, first floor, second floor, third floor, fourth floor. तो फ्लोर आप बोल किसको रहे हैं एक्चुअल में कि जो आपका लेवल था यहां से, ये फ्लोर लेवल कह लीजिए, फ्लोरिंग लेवल कह लीजिए या प्लिंथ लेवल कह लीजिए, प्लिंथ लेवल से लेके रूफ तक या सीलिंग तक जब आप बात करते हैं तो ये पूरा आपका ये क्या, क्या हो गया यहाँ पर, ये एक फ्लोर हो गया, पूरा क्या हो गया, एक फ्लोर हो गया। और जो फर्श आपको दिखता है वो क्या होती है, फ्लोरिंग होती है। तो फ्लोरिंग के बीच में और फ्लोर के बीच में बहुत बेसिक सा अंतर है। फ्लोरिंग जो आप कहते हैं वो कवर है, एक जो लेयर है, जो टाइल्स आपने लगा रखी है, रखी है, जो आपने पत्थर लगा रखा है, आपने चाहे मार-, मार्बल लगा रखा है, ग्रेनाइट लगा रखा है, जो भी आपने यूज कर रखा है वो क्या है आपकी, वो फ्लोरिंग है। और फ्लोर किसे बोल रहे हैं हम? फ्लोर बोल रहे हैं वो पोर्शन जो आपका प्लिंथ से लेके स्लैब के बीच का जो पोर्शन है, जिसके अंदर आप और फर्दर कंस्ट्रक्शन करते हैं घर के अंदर, तो वो आपका क्या हो जाता है, फ्लोर हो जाता है। फ्लोर को समझने के लिए आप ऐसे समझ लीजिए, ground floor, first floor, second floor and so on. और फ्लोरिंग जो है वो आप जो आपको जो जिसके ऊपर आप चलते हैं, जो आपको प्रोटेक्ट, जो लेयर जो आपको दिखाई देती है। ठीक है, आगे बढ़े। चलिए, तो ये फ्लोर के बीच में और फ्लोरिंग के बीच में आपको अंतर जो है वो समझ में आ गया होगा। फ्लोर की बात करते हैं हम, ये पूरा फ्लोरिंग सिर्फ और सिर्फ जो है कवरिंग होती है एक तरीके की, जो आपको टाइल्स के फॉर्म में, मार्बल की फॉर्म में या जो भी फॉर्म में आपको दिखाई देती है वो। अब फ्लोर जो है वो किस किस टाइप के हो सकते हैं, टिम्बर और कंपोजिट। अब यहाँ पे हम फ्लोरिंग और फ्लोर दोनों की बात कर रहे हैं। यहाँ पर एक चीज आपको क्लियर हो गई होगी। अब जब जब हम फ्लोरिंग की बात कर रहे हैं, फ्लोर की बात कर रहे हैं, तो हम इस बॉटम मोस्ट पोर्शन की बात कर रहे हैं। ठीक है, एक आइडिया तो आपको लग गया होगा, पूरे को फ्लोर बोला हमने। अब जो चीज हम पढ़ रहे हैं वो ये फ्लोरिंग और इसके नीचे का पोर्शन जो है उस फ्लोर की बात हो रही है यहाँ पर। तो फ्लोर जो है आपके टिम्बर के भी हो सकते हैं, कंपोजिट फ्लोर भी हो सकते हैं। अब ये पोर्शन फ्लोरिंग पूरा आप क्या बोल देते हैं, ये पूरा क्या है, ये एक फ्लोर है। यहाँ पर नीचे वाला पोर्शन जो है वो फ्लोरिंग पूरा क्या हो जाएगा, एक फ्लोर हो जाएगा। अब बेसमेंट या ग्राउंड फ्लोर की हम बात करते हैं तो इस केस में क्या होता है, यहाँ पे आपके पास ये वॉल आ रही थी, लोड बीयरिंग भी हो सकती है, ये ये वॉल आई, वॉल के बाद यहाँ पर डीपीसी हमने यूज कर रखी है, डीपीसी के बाद ये फाउंडेशन आ गई, फाउंडेशन जो है या फुटिंग जो है वो नीचे सॉइल तक लोड को ट्रांसफर कर देगी। यहाँ पे कंक्रीट का बेड यूज होगा ताकि वो इवनली लोड को डिस्ट्रीब्यूट कर दे। इस तरफ आप देखेंगे तो नीचे आप क्या प्रोवाइड करेंगे, जब आप फ्लोरिंग करवा रहे हैं, जब आप फ्लोरिंग करवा रहे हैं तो आप क्या प्रोवाइड करते हैं, नीचे जो है कंक्रीट का बेड प्रोवाइड कर देते हैं 100 से लेकर 150 mm का। और उसके बाद अगर जैसे जनरली अगर हम हमारे यहाँ देखें, ये डिपेंड करता है प्लेस टू प्लेस की कैसा टाइप का फ्लोर आप यूज कर रहे हैं। तो पहले हमारे यहाँ कंक्रीट का बेड आपने प्रोवाइड कर दिया, उसके ऊपर टाइल्स लगा देते हैं या फिर उसके ऊपर जो मार्बल है वो आप लगा देंगे, स्ट्रेंथ अच्छी खासी होती है उनकी, इसलिए हम इसको डायरेक्ट यूज कर लेते हैं। अगर आप वुडन फ्लोर लगा रहे हैं या ऐसे फ्लोर लगा रहे हैं तो ऐसे केसेस में आप क्या करते हैं, यहाँ पर आपने क्या किया, यहाँ पे कंक्रीट का बेड लगाया, बीच बीच में आप ये दीवारें बना देते हैं, बीच बीच में आप क्या बना देते हैं, वॉल्स बना देते हैं, जिन्हें हम बोलते हैं स्लीपर वॉल। ये स्लीपर वॉल कंस्ट्रक्ट कर देंगे, स्लीपर वॉल्स कंस्ट्रक्ट कर दी जिस लेवल पे आपको फ्लोर बनाना था वहां से। अब ऐसा तो पॉसिबल नहीं है ना कि आप पूरा का पूरा इसको कंक्रीट से भर दो, फिर अनइकोनॉमिकल हो जाएगा, इतनी तो पैसे बहुत ज्यादा खर्च होंगे। तो ऐसे केस में स्लीपर वॉल बनाओ, स्लीपर वॉल बना के इन स्लीपर वॉल पे भी डीपीसी बना दो, ताकि ये जो अर्थ आपने भरी, मिट्टी आपने जो आपने भरी है या नीचे से मॉइस्चर जो है वो ऊपर ना जा पाए उसमें। तो यहाँ पे भी डीपीसी प्रोवाइड कर दी, यहाँ भी प्रोवाइड कर रखी, यहाँ भी आपने ऑलरेडी डीपीसी प्रोवाइड कर रखी है। उसके बाद इस लेवल पे आपको फ्लोर बनाना था, तो इस लेवल के ऊपर आप क्या कर सकते हो, जॉइस्ट का यूज कर सकते हो। जैसे वुडन जॉइस्ट आपको यहाँ पर दिखाई रखे हैं, ये जो जॉइस्ट होते हैं हॉरिजॉन्टल मेंबर जो हैं ये हम यूज कर सकते हैं, इनको यूज करो और इनके ऊपर फ्लोर के बोर्ड्स आप यूज कर लो, इनके ऊपर फ्लोर के बोर्ड जो है वो आप यूज कर लो। तो ये हम किसकी बात कर रहे हैं, ये हम टिम्बर वाले फ्लोर्स की बात कर रहे हैं। टिम्बर वाले फ्लोर में ऐसे होगा, नॉर्मली जो आप यूज करते हैं घर के अंदर टाइल्स वाले और वो हैं तो उसमें तो कंक्रीट बेड लगाओ, उसके ऊपर आप लगा सकते हो सीधे टाइल या जो आपका पत्थर है उसको। तो टिम्बर वाले फ्लोर के अंदर इस तरीके से हम प्रोवाइड कर रहे हैं स्लीपर वॉल। स्लीपर वॉल जो है इनके ऊपर आप यहाँ पर वॉल प्लेट का भी यूज करेंगे ताकि ये लोड जो है वो यूनिफॉर्मली इसके ऊपर डिस्ट्रीब्यूट हो जाए इस प्लेट के थ्रू। फिर उसके बाद बीच में फिलिंग कर रखी है, यहाँ पे जॉइस्ट लगाया आपने ये इस तरीके से, और उसके बाद ऊपर बोर्ड रख दिया। और जो भी फिनिशिंग वाली जो आपको लेयर लगानी होती है, जो भी आपको जो अच्छी अच्छी एकदम वुडन जो फिनिशिंग आपको दिखती है, जैसे ये है यहाँ पर, तो ये अपने आप में ही एक तरीके से ये कह लीजिए कि वुड के आपके पास बने बनाए ब्लॉक्स आते हैं या शीट होती है, उसको आप चिपका देते हैं उसके ऊपर एक अच्छा स्ट्रॉन्ग बेस बनाने के बाद। ये ऑलरेडी बेस बना देंगे, यहाँ पर ब्रिजिंग जॉइस लगा रहे हैं, ये स्ट्रेंथ प्रोवाइड करेंगे, स्ट्रेंथ ये प्रोवाइड कर रहे हैं, ऊपर बस आपने एक अच्छी अपीयरेंस वाली जो लेयर है शीट आपने यूज कर ली। तो कहाँ पे यूज करते हैं, जो भी डांस फ्लोर होते हैं, ऑडिटोरियम्स होते हैं, उनके अंदर यूज करते हैं। ये जो फिलिंग कर रहे हैं आप यहाँ पर, ये फिलिंग जो है इसे पगिंग भी बोलते हैं। आप अच्छे मटेरियल जो है, हस्क जो है या साउंड एब्जॉर्बिंग मटेरियल से भी आप इसको फिल कर सकते हैं, जिससे कि ये फ्लोर जो है वो क्या हो जाए, साउंड जो है उसको कम से कम आगे ट्रांसमिट करें। ऑडिटोरियम में, डांस फ्लोर में यूज कर सकते हैं इनको। स्लीपर वॉल्स जो हैं वो वन एंड हाफ ब्रिक थिक होती हैं। ये जो स्लीपर वॉल होती हैं ये वन एंड हाफ ब्रिक जो है थिक होती हैं। वॉल प्लेट्स का आप यूज करते हैं लोड को इनके ऊपर ट्रांसफर करने के लिए। Floor boards are provided to finish up the floor. इसके ऊपर फ्लोर के जो बोर्ड्स या जो शीट्स हैं वो आप प्रोवाइड कर देते हैं। डीपीसी को प्रोवाइड करेंगे एक्सटीरियर और इंटीरियर दोनों पे, बाहर भी प्रोवाइड करेंगे, अंदर भी प्रोवाइड करेंगे, किसी भी तरफ से मॉइस्चर जो है इसके अंदर ना आ जाए। पीसीसी जो यूज करेंगे one is to two is to four का पीसीसी आप इसके ऊपर यूज करेंगे। फिर आते हैं दोस्तों सिंगल जॉइस्ट वाले। अब ये जो जॉइस्ट यूज कर रखे हैं ना आपने, सिर्फ एक तरफ यूज कर रखे हैं या ऐसे भी यूज कर रखे हैं, डबल जॉइस्ट है या ट्रिपल जॉइस्ट है, तो इसके ऊपर ये सिर्फ और सिर्फ इन जॉइस्ट की कहानी है। तो ये अगर डायग्राम आपको समझ में आता है तो इनमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। सिंगल जॉइस्ट वाले में क्या होगा, आप टॉप व्यू ऊपर से आप देख रहे हैं, जब ऊपर से देखेंगे तो आपके पास जो है एक एक जॉइस्ट, एक सिंगल सिंगल जॉइस्ट ऐसे चलते जा रहे हैं थ्रू आउट दिस लेंथ। तो ये आप क्या बोल देते हैं, ये सिंगल जॉइस्ट के हो जाते हैं आपके पास टिम्बर फ्लोर। अब इसके अंदर क्या यूज कर लेते हैं आप, टॉप से देख रहे हैं तो ऐसे दिखा आपको, आप साइड से देख रहे हैं तो ऐसे दिखेगा। इसमें ऐसे अगर क्रॉस मेंबर्स आप यूज कर लें, इसमें अगर आप ऐसे क्रॉस मेंबर्स अगर आप यूज कर लें यहां से ऐसे, जैसे आपको इस डायग्राम में दिखा रखा है, यहां पर दो फ्लोर बोर्ड्स ऊपर थे, ऊपर तो आपका ऐसे फ्लोर बोर्ड लगा हुआ है, इसके ऊपर ये क्रॉस्ड मेंबर अगर आप यूज करते हैं तो इसे आप बोलते हैं herring bone. Herring bone strutting provide कर देते हैं और इसको स्ट्रेंथ जो है वो प्रोवाइड कर रहा है। तो आप हेरिंग बोन जो है स्ट्रटिंग इसका भी यूज कर सकते हैं जॉइस्ट को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए। ये जो जॉइस्ट आपने यूज किए इनके बीच में ऐसे हेरिंग बोन भी आप यहां पर यूज कर सकते हैं। Then comes Space for circulation of air is provided. Double joist जो है, डबल जॉइस्ट के अंदर पहले सिंगल में सिर्फ एक जा रहे थे, इसमें आपने बाइंडर्स भी लगा दिए, डबल कर दिया यहाँ पर, तो ये डबल जॉइस्ट टिम्बर फ्लोर हो जाएगा। फ्रेम्ड या फिर ट्रिपल के अंदर क्या हो जाएगा, फिर फर्दर और आपने इंक्रीज कर दिया इनको, तो ये फ्रेम्ड या फिर ट्रिपल जॉइस्ट हो गया। इन जॉइस्ट जो है इनको आपने ऐसे कनेक्ट कर दिया। अब टिम्बर फ्लोर के कंपोनेंट्स की अगर हम बात करें तो टिम्बर फ्लोर के कंपोनेंट क्या होते हैं, तो जो सबसे ऊपर आपको दिखाई देता है, जो सबसे ऊपर आपको दिखाई देता है टिम्बर फ्लोर पे, ये आपके फ्लोर बोर्ड्स होते हैं। इनकी विड्थ आती है हंड्रेड एम एम से लेके टू हंड्रेड एम एम और इनकी थिकनेस ट्वेंटी से लेके फोर्टी एम एम आती है। ये जो फ्लोर बोर्ड्स आप यूज करते हैं इनके ऊपर। देन कम्स फ्लोर की सीलिंग। फ्लोर की सीलिंग का मतलब है कि जो नीचे का कंपोनेंट जो उसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड कर रहा है, जो आपको दिख रहा है वो तो सिर्फ अपीयरेंस है, वो तो दिखावा है, वो तो एक अच्छा तरीके से दिखा रहा है बस आपको, लेकिन जो एक्चुअल में उसको सपोर्ट कर रहा है, जो उसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड कर रहा है, वो हो जाएगी फ्लोर की सीलिंग कहलाती है। तो it is used beneath floor to keep the floor flat and strong. उसको स्ट्रांग प्रोवाइड करने के लिए आप फ्लोर को नीचे जो पोर्शन प्रोवाइड करते हैं वो सीलिंग। पगिंग बोलते हैं कि जब आप फ्लोर को अगर साउंड प्रूफ बनाना है तो आप क्या यूज कर सकते हो, जो भी एग्रीकल्चरल वेस्ट होता है या जो स्ट्रॉ होती है, हस्क जो होता है, उसको आप क्या कर लो, उसके अंदर दबा दो, उसको अच्छे से उसके अंदर फिनिश है उसको फिल कर दो इसको। तो जब आप फिल कर देंगे इससे तो वो साउंड को एब्जॉर्ब करने में आपकी मदद करेगा। यहाँ पर ट्रिमिंग क्या बोलते हैं आप, ट्रिमिंग जब भी आपको फ्लोर के अंदर कोई ओपनिंग देनी है, अगर आप फ्लोर के अंदर ओपनिंग देनी है, जैसे मान लीजिए कोई ऐसी जगह घर है, आपने मूवीज वगैरह में देखा होगा, तो मूवीज के अंदर <clears throat> वहां पे उनके जहां पर कोल्ड टेम्परेचर्स होते हैं, लकड़ी के घर बने हुए होते हैं, तो वहां पे फ्लोरिंग जो है ज्यादा से ज्यादा उनके ऐसे ही होते हैं और पिच्ड स्लोप के रूफ के उनके घर होते हैं ऐसे वाले। तो ये फर्स्ट, ये नीचे वाला तो ग्राउंड फ्लोर, उसके ऊपर फर्स्ट फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर के बीच में ऐसे ओपनिंग्स ही दे रखी होती है। तो ये जो ओपनिंग आप प्रोवाइड करते हैं अगर आप फ्लोर के अंदर, तो वो ओपनिंग किस तरीके से प्रोवाइड कर सकते हैं आप, ये ट्रिमर्स की मदद से आप प्रोवाइड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा है कि ये जो ट्रिमर यूज कर सकते हैं, ये ट्रिमर जॉइस्ट आप यूज कर सकते हो, जिनकी मदद से बीच में एक जो है ओपनिंग आपके पास रह जाएगी, चाहे वो किसी भी पर्पज के लिए आप प्रोवाइड करें, वेंटिलेशन के लिए कर रहे हैं या जो भी यूटिलिटी के लिए कर रहे हैं आप यहाँ पर, तो ये ओपनिंग हो जाएगी आपके पास यहाँ पर। तो आपने ट्रिमर का यूज किया यहाँ पर, दो यूज कर रहे हैं तो डबल हो गया, एक यूज कर रहे हैं तो सिंगल ट्रिमर जॉइस्ट आपने यहाँ पर यूज कर लिया टू क्रिएट दिस ओपनिंग। अब बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट आता है दोस्तों आपके पास स्टील सेक्शन। स्टील सेक्शंस का भी आप इसमें यूज कर सकते हैं इसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के लिए। ये जो बाइंडर्स आपने यूज किए थे, ये जो बाइंडर यूज कर रहे हैं यहाँ पर, इनको स्टील का यूज कर लो अगर आपको स्ट्रेंथ और ज्यादा प्रोवाइड करनी है। तो ये आपके पास आ जाते हैं टिम्बर फ्लोर्स। टिम्बर फ्लोर के बारे में ये इंपॉर्टेंट बातें थी। उसके बाद आते हैं दोस्तों कंपोजिट फ्लोर। कंपोजिट फ्लोर जो होते हैं अलग अलग आप जो मटेरियल यूज कर लो, एक से ज्यादा मटेरियल आप यूज कर रहे हो तो वो कंपोजिट फ्लोर हो गया। कंपोजिट फ्लोर की अगर हम बात करें तो टिम्बर फ्लोर जो है वो फायर रेजिस्टेंट नहीं है, जल सकता है, ठीक है, तो सबसे बड़ा रिस्क है उसका, तो ये फायर रेजिस्टेंट हो जाते हैं यहाँ पर।
टिम्बर फ्लोर के ऊपर आपको बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखनी पड़ेगी, तो इनमें क्लीनिंग की कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप आराम से क्लीनिंग प्रोवाइड कर सकते हो। कब मर्जी आप उनको धो लीजिए अच्छे से, वाटर को वाटर से वॉश कर लीजिए, अच्छे से सैनिटाइज कर लीजिए। Easily adopted for greater span, large span के लिए, लार्ज एरिया के लिए आप इनको यूज कर सकते हो। तो पहला आता है दोस्तों डबल फ्लैग स्टोन्स। तो जो ऊपर आपको दिख रहा है ये फ्लैग स्टोन है, एक लेयर फ्लैग स्टोन के ऊपर लगाई, एक लेयर फ्लैग स्टोन के नीचे लगाई, बीच में आपने रोल्ड स्टील, स्टील की ये कह लीजिए एक तरीके से गर्डर्स आपने यूज कर रखे हैं, I section use कर रखे हैं, जॉइस्ट बोलते हैं हम फ्लोर के केस में इनको। तो ये जो जॉइस्ट है आपने रोल्ड स्टील जॉइस्ट इनके बीच में ऐसे इंसर्ट कर दिए और ऊपर और नीचे आपने ये फ्लैग स्टोन लगा दिया, तो डबल फ्लैग स्टोन हम बोल देते हैं। बीच में आप इसकी कोई फिलिंग प्रोवाइड कर दो यहाँ पर, तो ये आपके पास डबल फ्लैग स्टोन फ्लोर हो गए, बीच में आपने इनके यूज की रोल्ड स्टील जॉइस्ट। उसके बाद आती है दोस्तों <clears throat> फिलर जॉइस्ट। फिलर जॉइस्ट के केस पे यहाँ पे क्या यूज कर रहे हैं आप, कंक्रीट का यूज कर रहे हैं। कंक्रीट के बीच में ये स्टील की बीम्स जो फ्लोर के केस में हम जिनको क्या बोलते हैं, जॉइस्ट बोलते हैं, ये जॉइस्ट आप यूज कर रहे हैं, I section use कर रहे हैं, बीच में आपने क्या यूज कर दी यहाँ पर कंक्रीट की फिलिंग, तो ये फिलर जॉइस्ट वाले फ्लोर हो जाते हैं। नेक्स्ट आता है jack arch floor. Jack arch आपने देखा होगा यहाँ पर इस तरीके से जो आर्क की शेप में जो फ्लोरिंग आप करते हैं यहाँ पर, या जो रूफ आपको दिखाई देती है उसके ऊपर की बात कर रहे हैं अब हम यहाँ पर। तो ये तो आपको सीलिंग दिखाई दे रही है यहाँ से, इसके ऊपर की बात करेंगे तो इस फ्लोरिंग की आप बात कर रहे हैं यहाँ पर। तो ऐसे केस में अगर आप जैक आर्क के केस में आप देखेंगे यहाँ पे तो ये स्टील लगा होता है। अब ये आपको कंक्रीट जैसी अपीयरेंस लग रही है क्योंकि इसको कवर कर दिया ताकि वो खराब ना हो, लेकिन यहाँ पे आपके पास रोल्ड स्टील जॉइस्ट लगा होगा, या ये कह लीजिए स्टील की गर्डर लगी हुई है, और उसके ऊपर आपके पास यहाँ पर आपने ब्रिक्स से आप आर्किंग कर देते हैं यहाँ पर। तो ब्रिक की आर्क यूज हो सकती है, कंक्रीट की भी हो सकती है, ब्रिक की भी हो सकती है, कंक्रीट की भी हो सकती है, आर्क आप यूज कर सकते हो यहाँ पर। मिनिमम राइज की आप बात करें तो जो कम से कम राइज होता है, राइज की बात करें तो it should be at least 100 to 200 mm, और मिनिमम डेप्थ जो कंक्रीट की क्राउन पे, यानी कि ये जो आपका पोर्शन आ जाता है क्राउन टॉप मोस्ट पोर्शन पे आप बात करेंगे तो यहाँ पे कम से कम जो डेप्थ है आपकी वो कितनी होनी चाहिए, वो 150 mm डेप्थ जो है होनी चाहिए। इसका सिर्फ और सिर्फ डिसएडवांटेज क्या है कि अंदर से अगर आप घर को देखते हैं तो अपीयरेंस जो आपको अच्छी नहीं देखने को मिलती, तो ये जैक आर्क फ्लोर जो है कहलाते हैं। आरसीसी के फ्लोर भी आप यूज कर सकते हो, पूरा का पूरा कंक्रीट जो है वही आप यूज कर लो यहाँ पर। उसके बाद उसको अगर आपको देनी है एक अपीयरेंस, उसके बाद उसको एक अच्छी फिनिशिंग देनी है तो ऊपर एक फिनिशिंग लेयर यूज कर लो, बाद में टाइल उसके ऊपर यूज करनी है तो यूज कर लो। तो जो भी आरसीसी की स्लैब होती है उसी की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर कि आरसीसी आप यहाँ पर यूज कर सकते हो। उसके बाद फ्लोरिंग के अंदर आप हॉलो ब्लॉक जो होते हैं, हॉलो ब्लॉक अंदर से हॉलो होंगे, इनका भी आप यूज कर सकते हो। इनके बीच बीच में आप गैप प्रोवाइड करके और बाद में आप इसको क्या कर दोगे, जो भी बाइंडिंग मटेरियल है उससे आप इनको बाइंड कर दो, बंद कर दो। तो आप हॉलो ब्लॉक और रिब फ्लोर्स आप यूज कर सकते हो। Then comes precast concrete floor. आपके पास ऑलरेडी कास्टेड यूनिट्स होंगी, बस इनको रख रख के ज्वाइन करवाते रहो, तो प्रीकास्ट कंक्रीट फ्लोर जो है इनका भी आप यूज कर सकते हो। अब बाइंडिंग, सॉरी जो मटेरियल है, फ्लोर के जो मटेरियल्स हो सकते हैं वो क्या-क्या मटेरियल हो सकते हैं। किसी इंडस्ट्री में आप यूज कर रहे हैं या फिर आप मान लीजिए जहाँ पे बहुत ज़्यादा हैवी काम हो रहा है वहाँ पे आपको यूज़ करना है तो आप एसफॉल्ट का यूज़ कर लो, जो आप रोड के लिए कंस्ट्रक्शन के अंदर आप यूज़ करते हो। नॉर्मल बात कर रहे हैं आप, घर पे आपको बनाना है, ओपन एरिया में आपको बनाना है, ब्रिक का आप बना सकते हो, ब्रिक को यूज़ कर सकते हो, तो इजीली अवेलेबल होता है, इकोनॉमिकल भी रहता है। कंक्रीट का आप बना सकते हो। उसके बाद कॉर्क, जहाँ पे भी साउंडलेस जो आपको या फिर नॉइज प्रूफ आपको बनाना हो तो कॉर्क जो है एक टाइप की ट्री होती है, ट्री की जो बार्क होती है, छाल होती है, उसी का बिल्कुल क्रश्ड वर्जन है ये कह लीजिए, तो उसको हम यूज कर रहे हैं यहाँ पर। तो कॉर्क का आप यूज कर सकते हो, टाइल्स का आप यूज कर सकते हो, डिपेंडिंग अपॉन देयर यूज यहाँ पर। रूफ्स की बात ऑलरेडी हम कर चुके हैं दोस्तों, रूफ हम ऑलरेडी पहले पढ़ चुके हैं कि एक पिच टाइप की हो सकती है जो इंक्लाइंड होती है, एक फ्लैट टाइप की रूफ जो बिल्कुल फ्लैट होती है यहाँ पर, या टेरेस्ड रूफ जिसको हम बोलते हैं, जिसके ऊपर आप जा सकते हैं। एक पिच्ड हो गई, एक फ्लैट हो गई, एक कर्व्ड रूफ हो सकती है यहाँ पर। तो ये इसके टाइप्स होते हैं। रूफ के पार्ट्स की हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। रिज क्या होता है, राफ्टर क्या होता है, जॉइस्ट क्या होते हैं, फेशिया क्या होता है। यहाँ पर जो आपको इधर से पोर्शन दिखेगा, नीचे से जो दिखता है वो आपको सॉफिट, तो यहाँ से आपको सॉफिट दिखता है जो बॉटम मोस्ट पोर्शन, ऊपर से आप देखते हैं, यहाँ सामने से आप देखते हैं तो सामने से आपको फेशिया जो है वो दिखाई देता है। रूफ के टाइप्स ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, डॉर्मर विंडो, गैम्ब्रेल या फिर जो आपके पास गेबल विंडो, मनसार्ड, हिप, ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। रूफिंग मटेरियल पे आ जाते हैं। ये रूफ के जो मटेरियल होते हैं उनके बारे में बात करते हैं। एक जो भी आपके पास थैच होती है, जो भी घास फूस होती है, जो अगर गांव में बात करें या फिर जो रूरल एरिया है जहां पे एग्रीकल्चरल आपको प्रोडक्ट मिल जाते हैं, वो क्या होती है, थैच होती है यहाँ पर। तो लाइट होती है लेकिन ज्वलनशील होती है, कंबस्टिबल होती है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा तेज हवा आएगी तो उड़ सकती है, यहाँ से ये डिस्प्लेस हो सकती है। इसकी जो पिच या जो एक इसका एंगल रखा जाता है वो लगभग 45 डिग्री रखा जाता है। तो थैच जहां पे भी आपको, या तो आपको ये ऐसा बना लीजिए थीम बेस्ड अगर कोई रेस्टोरेंट बना रहे हैं तो यूज कर लो, या फिर जो बेचारे गरीब लोग होते हैं उनको, उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं है, वो अफोर्ड नहीं कर सकते कि हाँ बड़े बड़े जो हैं वो बंगलो बना ले, तो ऐसे केस में उनको रहने के लिए लोकली अवेलेबल जो भी मटीरियल होता है उसको यूज करते हैं वो, तो थैच का यूज करते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Ordinary half round tiles, round tiles हैं, हाफ इन शेप है, इनका आप यूज करते हैं। यहाँ पर एक लेयर यूज कर रहे हैं, दो लेयर यूज कर रहे हैं, दो अगर यूज कर रहे हैं तो आप इसे डबल टाइल्ड रूफ बोल देते हो। एक टाइल का दूसरी टाइल के ऊपर जो ओवरलैप होता है, एक टाइल का दूसरी टाइल पे आपको ये दिख रहा है ना, एक टाइल दूसरी टाइल के ऊपर ओवरलैप होती हुई आ रही है, तो ये जो ओवरलैप होगा ये कम से कम 80 mm होगा। ऊपर से नीचे आएंगे अगर आप, तो ऊपर वाली टाइल से नीचे वाली टाइल नीचे ही रहनी चाहिए, क्यों? उल्टा कर दिया तो वही कहानी हो जाएगी कि जब भी पानी आएगा तो वो तो घर के अंदर आने शुरू हो जाएगा यहाँ पर। तो क्या होगा, ऊपर वाली टाइल जो है वो ऊपर रहनी चाहिए, नीचे वाली टाइल उसके नीचे रहनी चाहिए, तभी ऊपर से जो वाटर आएगा वो आगे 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 ऐसे फ्लो करता हुआ जा सकता है। हालाँकि ऐसा कोई करेगा नहीं, जो भी मेसन या जो भी कारीगर ये काम करेगा वो समझदारी से ही करेगा। लेकिन Civil Engineering के कुछ एग्जाम्पल आपने देखे होंगे, स्टेयर्स के आपने देखे होंगे जो फेसबुक वगैरह पे हमारी बेइज्जती करने के लिए वो डालते रहते हैं कि ये देखो आज के सिविल इंजीनियर ऐसे ऐसे Stair बना रखी होती हैं, ऐसे करके कुछ कि पर्सन यहाँ से जाएगा तो आगे जाएगा कैसे। तो ऐसा कोई मत कर देना कभी। नेक्स्ट, वुड शिंगल्स का आप यूज कर सकते हो। यहाँ पर एक अच्छी वेल सीजन टिम्बर होती है, वहां पे आप जो है वुड शिंगल्स का इनका यूज कर सकते हो। इनको आप हिली एरियाज के अंदर यूज करते हैं, इनको आप हिली एरियाज के अंदर यूज करते हैं जहाँ पे वुड आसानी से मिलती है, सस्ते मिलती है। ट्रेफोर्ड एस्बेस्टोस सीमेंट टाइल्स का आप यूज कर सकते हो इनका। कॉरुगेटेड या गैल्वेनाइज्ड जो शीट होती है इनका आप यूज कर सकते हो रूफ की कवरिंग के अंदर। गैल्वेनाइज्ड होगी तो आयरन होगा, आयरन होगा तो सस्ता होता है, इसके ऊपर जिंक की कोटिंग लगाओ, ड्यूरेबल भी हो जाएगा, तो इनका आप यूज कर सकते हैं। एस्बेस्टोस की भी शीट हो सकती है यहाँ पर, एस्बेस्टोस सीमेंट की हो सकती है यहाँ पर, जिन्हें हम बोलते हैं एसी शीट बोलते हैं, asbestos cement corrugated sheet. Trafford sheet जो आपकी होती है वो थोड़ी सी इस तरीके से फ्लैट हो जाती है यहाँ पर। Then cheap होती है, फायर रेजिस्टेंट होती है, लाइट इन वेट होती है, ड्यूरेबल होती है, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। फिर उसके बाद आते हैं फिनिशिंग के ऊपर। फिनिशिंग पढ़ ही लीजिए, छोटा सा है, painting हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। प्लास्टरिंग जो है, आप पॉइंटिंग किसको बोलते हैं, ये जॉइंट्स को रेक आउट कर लेते हैं, जॉइंट्स को बाहर निकाल लेते हैं, फिर उसके बाद इनको भर देते हैं, इसको हम पॉइंटिंग बोल देते हैं यहाँ पर। अगर आप बात कर रहे हैं प्लास्टरिंग की, तो दीवार को प्लास्टर करना है, फ्लोट का यूज करते हैं, ट्रैवल का यूज करते हैं आप, प्लम बॉब का यूज करते हैं इसके अंदर। और एक फ्लोटिंग रूल होता है, फ्लोटिंग रूल का क्या यूज करते हैं, उसको आप फ्लोट से आप उसको क्या कर रहे हैं, अच्छे से उसको प्लेन कर दे रहे हैं। अगर आपको चेक करना है कि प्लास्टर जो किया मिस्त्री ने वो ढंग से किया या नहीं किया, कहीं उसमें एरर तो नहीं, शुरू शुरू में नया बनता है तब तो नहीं दिखता है, लेकिन जब मिस्त्री तो अपना काम करके चला जाएगा, फिर उसके बाद इलेक्ट्रिशियन आएगा, वो आपको जो है वो लाइट वगैरह उसके अंदर लगाएगा, फिर उसके बाद फिनिशिंग करने के लिए पेंटर आएगा, वो उसको पेंट कर देगा। फिर जाके जब लाइट जलेगी ना घर के अंदर, तब आपको दिखेगा कि यार इस दीवार के ऊपर तो ना अजीब सी लाइट जा रही है, या इस दीवार के अंदर इम्परफेक्शंस है। तो वो पहले ही चेक किए जाएंगे। वो कैसे चेक किए जाएंगे कि ये जो फ्लोट है इसको अलग-अलग डायरेक्शन में ऐसे रख के देखो आप, और साइड से उसको देखो तो कोई भी गैप आपको नजर नहीं आना चाहिए। अलग-अलग डायरेक्शन में ऐसे उसको रख के देख लो तो चेक कर सकते हैं। ये चेक करने का तरीका है, तो जिससे आप वेरीफाई कर लेंगे कि हाँ वो प्लास्टर जो है वो यूनिफॉर्मली एक सिंगल प्लेन के अंदर जा रहा है, या वो बल्ज कर रहा है, या बाहर जा रहा है, या टेढ़ा मेढ़ा जो है वो ढंग से नहीं हुआ हुआ है यहाँ पर। तो प्लास्टरिंग में lime mortar one is to one, cement one is to four use करते हैं। वाटर प्रूफ मोर्टार अगर यूज करना है तो वन इज टू टू आप यहाँ पर यूज करते हैं। पेंट्स हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, पेंट्स के बारे में थोड़ा सा यहाँ पर ज्यादा टाइम नहीं लगाएंगे।
ग्राउटिंग और ये तो थोड़ा सा अलग पार्ट आ गया, ग्राउटिंग को अलग से ही पढ़ेंगे, आज तो हम सुपर स्ट्रक्चर को पढ़ रहे हैं, तो ग्राउटिंग जो है ये अलग से हम देखेंगे, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही दोस्तों, और आपको जो मैंने स्केड्यूल बताया है, I hope you remember this schedule. कल का जो हमारा स्केड्यूल है 9 बजे क्लास होगी, जो टेस्ट हमारा होता है वो 9 बजे, 9 से लेके लगभग ये मान लीजिए साढ़े दस ग्यारह बजे तक चलेगा। तो इसमें <clears throat> नाइन ए एम सुबह 9 बजे टेस्ट का पार्ट 1, 10 बजे टेस्ट का पार्ट 2 चलेगा। फिर उसके बाद 12 बजे हमारी होगी पिक्टोरियल क्विज, पिक्चर्स के थ्रू जो क्विज करते हैं हम समझते हैं Civil Engineering को। 3 बजे ट्रू फॉल्स वाली क्विज जिसके अंदर बहुत सारी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन, नई डेफिनेशन आपको मिलेगी। और शाम को 9 बजे जो आपकी है वो क्रॉसवर्ड वाली पजल होने वाली है, जिसके अंदर बहुत सारी डेफिनेशंस, बहुत सारे नए वर्ड जो Civil Engineering के आप सीखेंगे, जो एग्जाम्स में आपसे पूछे जाते हैं, उनके बारे में हम बात करेंगे दोस्तों। सो मार्क दिस शेड्यूल और अनअकैडमी पे आप Sandeep Jyani सर्च करके यहाँ पे आपको क्लासेस दिख जाएंगी। इन क्लासेस पे जाके नोटिफाई मी पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि जब भी वो क्लास शुरू हो तो आप लाइव अटेंड कर पाए, ठीक है दोस्तों। इन क्लासेस को अटेंड करने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ एक कोड की ज़रूरत पड़ेगी, इनके लिए आपको किसी सब्सक्रिप्शन की ज़रूरत नहीं है। आप ये कोड यूज़ करिएगा संदीप डबल वन और आप इन क्लासेस को फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। Thank you so much, take care, bye bye. और टोटल कितने क्वेश्चन रहेंगे इन सेशन के अंदर? कम से कम 50-50 तो कम से कम होंगे ही होंगे इनके अंदर, और इनमें भी अच्छे खासे क्वेश्चन आपको मिलेंगे। Okay, thank you so much, take care, bye bye. मिलते हैं हमारे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए टेक केयर। आज शाम को 8 बजे जो आज हमने पढ़ा है उन्हीं के क्वेश्चंस करेंगे। तब तक के लिए take care, thank you so much, bye bye.